Hi, good afternoon, please come. Good afternoon, आ जाइए, आ जाओ। एनाटमी पढ़नी है, आ जाओ। एनाटमी पढ़ के एक डेढ़ घंटे में, दो घंटे में ख़त्म करेंगे, साथ में पीवाईक्यू कर लेंगे, साथ में एनसीईआरटी देख लेंगे जितना देख पाएंगे इतने टाइम में, और एनाटमी को 2022 के लिए निपटा देंगे। आ जाओ जल्दी से। एनाटमी वाले बच्चे हाजिरी लगाएंगे जल्दी जल्दी, बिना देरी के। आज आप लोगों का टेस्ट मैंने अ, सुबह के बजाय शाम को रखा है, जस्ट क्लास के बाद छः बजे टेस्ट होगा। So I will see you at six P M special class में। लिंक आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा। Good afternoon, good afternoon. Visible audible कोई दिक्कत? स्टार्ट करें? विजिबल हूं मैं, ऑडिबल हूं मैं कि नहीं हूं? स्टार्ट करें क्या? तुम्हारी इजाजत हो तो स्टार्ट कर दें। आ जाओ 2022 वाले बच्चों, आ जाओ। गुड आफ्टरनून मैम, आपने बहुत इंतज़ार कराया। हाँ यार, मेरे नोट्स बन रहे थे, थोड़ा सा समय लग गया। अब देखो क्वालिटी का काम करने में थोड़ा समय लग जाता है। मतलब हम लोग क्या करें, मेरी पूरी टीम लगी हुई है, ठीक है, तुम्हारे लिए क्वेश्चंस टाइप करना, तुम्हारे लिए टेस्ट बनाना, नोट्स बनाना, पूरी मैं और मेरी टीम मतलब लगे हुए हैं हम लोग। तो थोड़ा बहुत इधर उधर, थोड़ा बहुत दस पाँच मिनट आधा घंटा हो जाता है, तो थोड़ा सा अंडरस्टैंड किया करो उस चीज़ को, थोड़ा सा नज़रअंदाज किया करो, क्योंकि इस वक्त हमारा टारगेट है कम समय में क्वालिटी का काम देना, जो अपने आप में मतलब it takes a lot of time and energy. Hi, चलो शुरू करते हैं, आइए शुरू करते हैं। अनअकैडमी पे हमारा 2023 का बैच लॉन्च होने वाला है। एक लॉन्च हो चुका है, दूसरा लॉन्च हो जाएगा 20 या 22 जुलाई के लिए। तो अगर तुम 2023 के लिए तैयारी करना चाहते हो तो अभी सब्सक्रिप्शन ले सकते हो, या अगर तुम एग्जाम दे के देखना चाहते हो कि कैसा पेपर आया है, तुमने कैसा परफॉर्म किया है, वो भी तुम्हारी मर्जी है। So you can take plus और आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन, दोनों ही हमारी ऑफरिंग्स हैं जिसमें हम लाइव क्लासेस देते हैं आपको, प्लस हम आपको टेस्ट्स देते हैं, सब कुछ लाइव रहता है। बट आइकॉनिक में कुछ एडिशनल बेनिफिट्स हैं, जैसे you get a mentor which is a very important thing when you prepare for NEET, and then you get your written notes जो आपके घर पे आएंगे प्रिंट होकर, then you get your weekly planner, ऐसे बहुत कुछ है। साथ में जब भी आप सब्सक्रिप्शन लेने जाओगे, आप कोड यूज़ करोगे R I T U Ritu to get maximum discount. जो भी तुम्हारा फीस है उसका डिस्काउंट लेने के लिए तुम्हें कोड यूज़ करना है आर आई टी यू रितु।
अच्छा, all India mock test series में नहीं कहा था कि ये बंद हो गया, इसका एडमिशन नहीं, इसका एडमिशन चल रहा है अभी भी। अगर आप इसको देना चाहते हो, और देना चाहिए, मॉक टेस्ट सभी को देना चाहिए, ठीक है। सो ये फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी बिल्कुल neet पैटर्न पे ये मॉक टेस्ट्स हैं, तो आप उसके लिए अभी भी इनरोल कर सकते हो जो बचे हुए मॉक टेस्ट हैं उनको देने के लिए। एंड इसमें आप कोड डालेंगे R I T U, this is totally free of cost. इसमें तुम्हें कोई पैसा नहीं देना, तो ऐसा नहीं है कि तुम्हारा कोई एक टेस्ट छूट गया तो मैम अब क्या करेंगे इनरोल करके, this is totally free of cost, ठीक है। आ जाइए स्टार्ट करते हैं। बुक्स खोल के बैठेंगे, ये नोट्स मैं पहुंचा दूंगी आपको। मैंने मॉर्फोलॉजी के नोट्स टेलीग्राम पे दे दिए हैं, अगर तुमने टेलीग्राम नहीं ज्वाइन किया तो ज्वाइन कर लो। टेलीग्राम का ऐप डाउनलोड करो, वहाँ पे ritu rattewal सर्च करो, वहाँ पे सेवेंटी फाइव थाउजेंड बच्चों का एक ग्रुप है, उसको इनरोल कर लो वहाँ पे, ठीक है। तो वहाँ पे आपको नोट्स वगैरह सभी जो मैं यहाँ पढ़ाती हूँ वो नोट्स मिल जाते हैं। कुछ टेक्निकल एरर आ रहा है जो मैं यहाँ लिखती हूँ वो नोट्स में नहीं इंक्लूड हो पा रहा, बट कोई बात नहीं, जो ये ये वाले नोट्स हैं तो तुम लोगों को मिल ही रहे हैं, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। anatomy, anatomy क्या है? Study of internal structures of plants is called anatomy. कल मॉर्फोलॉजी पढ़ा था, मॉर्फोलॉजी में क्या था? बाहर के स्ट्रक्चर्स, स्टेम की मॉडिफिकेशन, रूट की मॉडिफिकेशन, लीफ की मॉडिफिकेशन, ये तो बाहर के स्ट्रक्चर्स हो गए ना, प्लांट के ऑर्गन्स हो गए जो आपको बाहर दिख रहे हैं, ठीक है। अब आपको इंटरनल स्ट्रक्चर स्टडी करने हैं जिसको हम anatomy बोलते हैं। ये हमारी डेफिनेशन हो गई। आगे आ जाओ, अब क्या क्या पढ़ना है ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो, स्टेप बाय स्टेप ध्यान से सुनो और अपने दिमाग में, दिमाग को ओपन करो, ऐसे खोल लो फूल की तरह, लोटस की तरह, और आने दो इंफॉर्मेशन अंदर आने दो, ठीक है। सेल्स, जैसे कि कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है, प्लांट्स भी सेल्स से बने होते हैं, ठीक है। सेल्स से टिश्यूज बनते हैं। टिश्यूज दो प्रकार के हैं, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू और परमानेंट टिश्यू, ठीक है जी। टिश्यू से टिश्यू सिस्टम बनते हैं। टिश्यू सिस्टम तीन प्रकार के हैं, वैस्कुल तीन प्रकार के हैं, तीन प्रकार के नहीं है, तीन प्रकार के हैं। Vascular tissue system, ground tissue system और epidermal tissue system. Tissue system से ऑर्गन्स बनते हैं जैसे लीफ, स्टेम, रूट, फ्लावर, और फिर उससे ऑर्गन सिस्टम बनते हैं जैसे रूट सिस्टम और शूट सिस्टम। ऑर्गन सिस्टम से पूरा प्लांट बन जाता है, ठीक है जी। सेल से टिश्यू बनेगा, टिश्यू से टिश्यू सिस्टम बनेगा। आप एनिमल्स में क्या करते हैं, टिश्यू से सीधा ऑर्गन बना देते हैं। तो प्लांट्स में क्या है, एक चीज और ऐड कर लो, टिश्यू सिस्टम ऐड कर लो। तो टिश्यू से टिश्यू सिस्टम बन गया, टिश्यू सिस्टम से ऑर्गन बन गया, ऑर्गन से ऑर्गन सिस्टम बन गया। टिश्यू में मेरिस्टेमेटिक टिश्यू, परमानेंट टिश्यू, ठीक है। मेरिस्टेमेटिक टिश्यू के अभी टाइप करेंगे आगे, परमानेंट के आगे टाइप करेंगे आगे, ठीक है। फिर टिश्यू सिस्टम, वैस्कुलर, ग्राउंड और एपिडर्मल से टिश्यू सिस्टम, ठीक है। Then organ, leaf, stem, root, flower, इनकी anatomy करेंगे। फिर ऑर्गन सिस्टम, रूट सिस्टम और शूट सिस्टम। आ जाओ, अगर हम टिश्यू टिश्यू की बात करें, प्लांट टिश्यू मेरिस्टेमेटिक की अगर बात करें, ये अनडिफ्रेंशिएटेड टिश्यू है, मतलब ये मैच्योर नहीं हुआ है, इसमें कॉन्टिन्यूअस माइटोसिस हो सकती है, कॉन्टिन्यूअस माइटोसिस कर सकता है ये। इसका काम ही प्लांट में नंबर ऑफ सेल्स बढ़ाने का है। तो मेरिस्टम दो प्रकार का है, प्राइमरी मेरिस्टम और सेकेंडरी मेरिस्टम। प्राइमरी मेरिस्टम वो है जो शुरू जब प्लांट की बॉडी बन रही है तब से ही प्रेजेंट है, और सेकेंडरी मेरिस्टम वो है जो पहले मैच्योर टिश्यू बन गया, फिर मैच्योर टिश्यू को होश आया, ओह मेरी किस्मत तो मुझे मेरिस्टेमेटिक टिश्यू अगेन बनने के लिए कह रही है, तो मैच्योर टिश्यू से वापस मेरिस्टेमेटिक टिश्यू बना। ठीक है, एक बेचारा ऐसा होता नहीं, घर में औरत बर्तन मांज रही है, ये काम कर रही है, गृहिणी है, फिर उसे याद आता है ओह मुझे तो इंडिया का टॉप बॉक्सर बनने था, एंड वो एकदम से जाके अपनी लाइफ चेंज कर देती है। वैसा कुछ कि जो मैच्योर हो चुके हो चुके हैं सेल्स वो वापस से मेरिस्टेमेटिक बन जाते हैं, और जो उनसे जो मेरिस्टम बनेगा वो सेकेंडरी मेरिस्टम है। प्राइमरी मेरिस्टम कितने प्रकार का है? Shoot and root apical meristem, जो कि रूट के और शूट के टिप पे मिलता है आपको। ये रूट की लेंथ बढ़ाता है, ये शूट की लेंथ बढ़ाता है। ठीक है, इससे प्राइमरी ग्रोथ भी होती है, लंबाई बढ़ती है, लेंथ बढ़ जाती है, इसी को प्राइमरी ग्रोथ कहते हैं। लेंथ बढ़ने को ही प्राइमरी ग्रोथ कहते हैं, है ना। एक्सिलरी बड जिससे नई स्टेम्स ये सब निकल जाती हैं, जो कि हमेशा स्टेम और लीफ के बीच में मिलती है आपको। यहाँ पे एक्सिलरी बड, कल आपने इसकी मॉडिफिकेशंस पढ़ी हैं, टेंड्रिल बन जाता है, थॉर्न बन जाता है, नई स्टेम भी बन सकती है। तो एक्सिलरी बड में से कैसे नया चीज़ें बन जाएंगी, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू होगा ना। देन इंटरकैलरी मेरिस्टम, जो जैसे ये स्टेम है मान लो, तो उसके साइड साइड में यहाँ प्रेजेंट होगा, थोड़ा थोड़ा, टिप पे प्रेजेंट नहीं होगा। इंटरकैलरी मेरिस्टम कहाँ काम आता है? ग्रासेस में काम आता है ये। जैसे ऊपर से ग्रास को गाय चर गई तो वो ग्रास वापस से इंटरकैलरी मेरिस्टम से उगता है, है ना। Grasses you know if eaten by cow या कोई भी herbivore grows again by intercalary meristem, grows. वैसे यार जो मैं लिख रही हूँ ना ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, तो मैं वैसे लिखा हुआ मिलना तो चाहिए। चलो मैं कोशिश करती हूँ, कुछ टेक्निकल एरर है, देखते हैं। Grows again with help of, with help of intercalary meristem. ये पीवाईक्यू है, neet में क्वेश्चन आया हुआ है ये। ये भी पीवाईक्यू है, जो प्राइमरी ग्रोथ है वो कहाँ से होती है, ठीक है। एक्सिलरी बड की मॉडिफिकेशन से तो पीवाईक्यू है ही है, कल हमने देखा था टेंड्रल में, कुक उसमें क्या कहते हैं, ग्रेप वाइन वगैरह में क्यूकुम्बर में टेंड्रिल और सिट्रस बोगनविलिया में कांटे। ये क्लियर है? प्राइमरी मेरिस्टम क्लियर है? कोई दिक्कत तो नहीं है? तीन प्रकार का है। कुछ कट रहा है क्या? नहीं, सही है। आवाज़ सही है आज? आज आवाज़ सही है? कोई दिक्कत तो नहीं है? बोलो।
कट रहा है क्या? नहीं, सही है। आवाज सही है आज?
रूबी डाल दिए मैंने यार, शायद मैंने टीम को बोला था मॉर्फोलॉजी के नोट्स डालने के लिए।
आज आवाज सही है, कोई दिक्कत तो नहीं है?
बताओ,
आवाज सही है आज? रूबी डाल दी मैंने यार।
तुम्हारे जवाब का वेट कर रही हूँ। क्या आवाज़ सही है? क्या मेरा मुखड़ा तुम्हें नज़र आ रहा है चांद जैसा? लो वॉइस, लो वॉइस का कुछ नहीं कर सकते हैं, अपनी तरफ से हमने हाई वॉइस की हुई है। सब सही है? नहीं डाला सुबर्णा, नहीं मिले नोट्स? अरे अभी बोलती हूँ मैं, भाई नोट्स डाल दो यार, ऐसे मत करो बच्चों के साथ। चलो बढ़िया, आगे सुनो। सेकेंडरी मेरिस्टम वो है जो मैच्योर टिश्यू से वापस बनेगा, इसी को लेटरल मेरिस्टम भी कहते हैं। Formed later on by permanent tissue, it is also called, कहाँ पे लिखे हैं, it is also called lateral meristem. तो आपसे इस प्रकार से क्वेश्चन आता आ सकता है, जो सेकेंडरी मेरिस्टम है वो क्या ग्रो करेगा बेटा? वो विड्थ ग्रो करता है, विड्थ बढ़ाता है, मोटापा बढ़ाता है, जो प्लांट का जो तना है उसका मोटापा बढ़ाएगा, ठीक है, विड्थ बढ़ाएगा, ठीक है। और कभी कभी ऐसा क्वेश्चन आता है, इसी को सेकेंडरी ग्रोथ भी बोलते हैं, विड्थ बढ़ाने को भी you know secondary growth बोलते हैं, विड्थ बढ़ाने को, विड्थ बढ़ाने को ही सेकेंडरी ग्रोथ बोलते हैं, ठीक है। तो सेकेंडरी ग्रोथ के लिए, विड्थ बढ़ाने के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है? लेटरल मेरिस्टम रिस्पॉन्सिबल है। लेटरल मेरिस्टम दो प्रकार का है, कॉर्क कैम्बियम और वैस्कुलर कैम्बियम। सेकेंडरी ग्रोथ आपको सिर्फ डाइकॉट्स में मिलेगी और आपको मिलेगी उसमें जिम्नोस्पर्म में, मोनोकॉट्स में ऐसा कुछ नहीं होता, ठीक है। आगे चलो, अब आ जाओ परमानेंट टिश्यू पे। मेरिस्टम टिश्यू क्लियर है? मेरिस्टेमेटिक में क्या पढ़ा? Simple, sorry, primary meristem, secondary meristem. Primary meristem में root tip, shoot tip, axillary bud, intercalary. Root tip, shoot tip, primary growth, axillary bud की मॉडिफिकेशंस, और इंटरकैलरी मेरिस्टम से ग्रासेस अपनी खोई हुई पत्तियों को बढ़ाएंगे जब गाय गुई खा जाएंगे। सेकेंडरी मेरिस्टम को लेटरल मेरिस्टम भी कहते हैं, सेकेंडरी ग्रोथ कराता है, विड्थ बढ़ाता है। दो प्रकार का है, कॉर्क कैम्बियम और वैस्कुलर कैम्बियम। परमानेंट टिश्यू फिर से आगे दो प्रकार का है, सिंपल और कॉम्प्लेक्स। यदि टिश्यू में सिर्फ एक ही प्रकार के सेल्स हैं, only one type of cell है, तो सिंपल। यदि टिश्यू एक से ज्यादा सेल लेके बैठा हुआ है कि आओ मेरी गोदी में सब आ जाओ बैठ जाओ, तो मेनी टाइप्स ऑफ सेल्स है, तो वो कॉम्प्लेक्स है। अगर आप सिंपल की बात करो, वो फिर से तीन प्रकार का है, पेरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा, स्क्लेरेन्काइमा। ये सिंपल टिश्यूज हैं, आपको याद होने चाहिए ये, ठीक है। इनके एक एक के फीचर याद करेंगे, वो भी याद होने चाहिए, करा लेंगे भी। कॉम्प्लेक्स टिश्यू जिसमें एक से अधिक प्रकार के सेल हैं, वो है जाइलम और फ्लोएम, जो कि कंडक्टिंग टिश्यूज हैं आपकी सेल, उसकी प्लांट की बॉडी में। अब तक तो रट गया है हम लोगों को कौन क्या कंडक्ट करता है। ये रूट्स से वाटर और मिनरल कंडक्ट करता है, यूनिडायरेक्शनल फ्लो करता है, और ये बाई डायरेक्शनल फ्लो करता है। किस किस का? सुक्रोज का, वाटर का, हॉर्मोन्स का, कुछ कुछ इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस का भी। ये भी वैसे तो बहुत सारी चीज़ें करता है, water, mineral ions, hormones, organic nitrogen, phosphate और सल्फेट, क्या कहते हैं, फॉस्फोरस और सल्फर ऑर्गेनिक फॉर्म में। तो ये तुम लोगों को पता है, मैं लिखवा नहीं रही हूँ क्योंकि अपन ने ट्रांसपोर्ट इन प्लांट्स का भी चैप्टर खत्म किया है, है ना। ये वही जाइलम फ्लोएम है, अलग से कोई नहीं कि हर चैप्टर में नया जाइलम फ्लोएम। इस चैप्टर में जाइलम फ्लोएम का क्या काम है, हर चैप्टर में जाइलम फ्लोएम का सेम ही काम है, ध्यान रखेंगे इस बातों को। पेरेन्काइमा की प्रॉपर्टीज पढ़ लें। ये मोस्ट एबंडेंट सेल है, मोस्ट एबंडेंट तो नहीं लिखूंगे, पर ये मतलब जहाँ पे भी लिविंग प्रोसेस हो रहे हैं वो आपको जनरली यहाँ वही मिलता है, ठीक है। ऐसे ये सेल्स हैं जिनके बीच का स्पेस बहुत कम है, इंटरसेलुलर स्पेस है, लेकिन इट इज़ नॉट मच, ठीक ठीक सही है, but there is intercellular space. Isodiametric, spherical भी हो सकते हैं, ओवल भी हो सकते हैं, राउंड भी हो सकते हैं, पॉलीगोनल भी हो सकते हैं, इलोंगेटेड भी हो सकते हैं। थिन सेल वॉल, ये जिंदा सेल्स हैं। देखो जिंदा सेल होने के कुछ फीचर्स होते हैं, उनमें एक तो प्राइमरी सेल वॉल होती है, सेकेंडरी नहीं होती। सेकेंडरी सेल वॉल सिर्फ मरे हुए सेल्स के पास होती है, जैसे कि स्क्लेरेन्काइमा में तुम देखोगे। प्राइमरी सेल वॉल हमेशा सेलुलोज की बनी होती है और प्राइमरी सेल वॉल हमेशा थिन होती है। जब थिक सेकेंडरी सेल वॉल बन जाती है जो कि लिग्निन की बनती है, तो उस टाइम तक सेल मर चुका होता है। सो थिन सेल वॉल तो तुम उसकी सेल वॉल की थिकनेस से बता सकते हो जिंदा है कि मरा हुआ है, ठीक है, और प्राइमरी और सेकेंडरी से बता सकते हो। Thin cell wall, primary cell wall is made up of cellulose. सिर्फ सेलुलोज की नहीं भैया, हेमी सेलुलोज भी होता है, पेक्टिन्स भी होते हैं इसमें, ठीक है। It's a living tissue. Photosynthesis, जितना फोटोसिंथेसिस, जितना ये मीजोफिल सेल है सारा पेरेन्काइमा है, ठीक है। स्टोरेज, सिक्रीशंस, ये सब पेरेन्काइमा करेगा। आगे चलेंगे, कॉलेनकाइमा, इसकी मजेदार सेल है, लिविंग है, लेकिन ये लिविंग होने के बाद सपोर्ट करने की कोशिश करता है।
देखो सपोर्ट के लिए सेल को खुद स्ट्रांग होना जरूरी है, तभी वो प्लांट बॉडी को सपोर्ट कर सकता है। तो इसमें प्राइमरी सेल वॉल ही होती है, लेकिन इसमें क्या होता है, इसकी एजेस पे यहाँ पे डेपोजिशन हो जाती हैं सेल को स्ट्रॉन्ग करने के लिए, सेलुलोज और पेक्टिन की ऐसे डेपोजिशन हो जाती हैं। So it's a living tissue. Corners are thickened due to deposition of cellulose, hemicellulose and pectin. Oval, spherical, polygonal, they can do photosynthesis. भैया ये लिविंग है, फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं, कोई डेड सेल कभी फोटोसिंथेसिस नहीं कर सकता। डेड सेल में क्लोरोप्लास्ट नहीं होगा, डेड सेल का साइटोप्लाज्म खत्म हो चुका है, डेड सेल में कोई न्यूक्लियस नहीं, कोई क्लोरोप्लास्ट नहीं, कोई साइटोप्लाज्म नहीं, कुछ है ही नहीं, खाली अंदर से खाली, समझ लो। एपोप्लास्टिक पाथवे बन जाता है उसके अंदर, जैसे कि जाइलम में vessels and tracheids, apoplastic pathway, क्यों? अंदर है ही नहीं कुछ, खाली हो तुम, खाली खोखले हो तुम अंदर से, वो हाल है उनका, ठीक है ना। इसमें ऐसा नहीं है भाई, इसमें सब कुछ है, इसमें न्यूक्लियस भी है, ठीक है, अगर क्लोरोप्लास्ट है तो फोटोसिंथेसिस भी कर देगा। हाँ, when they contain chloroplast provide mechanical support, ये मैकेनिकल सपोर्ट देता है, लेकिन ये ऐसे टिश्यूज को मैकेनिकल सपोर्ट देता है जो अभी भी ग्रो कर रहे हैं, क्योंकि अगर स्क्लेरेन्काइमा उनको सपोर्ट करेगा तो स्क्लेरेन्काइमा तो उनके साथ ग्रो नहीं कर सकता, वो तो डेड टिश्यू है। तो बढ़ते हुए बच्चों के साथ हमें ऐसी सपोर्ट लगानी पड़ेगी जो सपोर्ट भी साथ साथ में बढ़ सके, ठीक है। Growing parts of the plant में, जैसे कि यंग स्टेम में आपको मिल जाएगा, ये आपको देखे, देखने के लिए मिलेगा। डाइकॉट की स्टेम में हाइपोडर्मिस की लेयर मिलेगी आपको कॉलेनकाइमा की, ठीक है। तो ये वही है जो मैंने ऊपर बनाया है, यहाँ पे इसका साइटोप्लाज्म है, ये थिकनिंग्स है, ठीक है, नो इंटरसेलुलर स्पेस, ठीक है। प्राइमरी सेल वॉल, ये ये वाली प्राइमरी सेल वॉल है, ये वाली, ये थिकनिंग्स है पेक्टिन, हेमीसेलुलोज और सेलुलोज की, और ये बीच में बहुत बड़ा वैक्यूल नजर आ रहा है, बच्चों को लगता है न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस नहीं है, ये वैक्यूल है। वैक्यूल मार्क कर दो, ये this is vacuole. आगे चलेंगे, स्क्लेरेन्काइमा डेड टिश्यू, सिंपल में से सिर्फ यही डेड है, डेड है, सेकेंडरी वॉल हो रखी है थिकनिंग। सेकेंडरी वॉल हमेशा प्राइमरी सेल वॉल के अंदर बनती है, हमेशा लिग्निन की होती है, अंदर का साइटोप्लाज्म खत्म हो चुका है। Dead tissue without protoplast provides mechanical strength, lignified cell walls with few और न्यूमरस पिट्स, ठीक है, सेकेंडरी सेल वॉल्स होती हैं, सेकेंडरी सेल वॉल में फाउंड इन कहाँ कहाँ मिलते हैं देख लो, लिग्निफाइड होती है सेकेंडरी सेल वॉल, ध्यान रखो। Found in fruit wall of nuts, ठीक है, जो तुम्हारा अखरोट का छिलका है, जो तुम्हारा बादाम का छिलका है, मोटा होता है ना और टूटता नहीं है, हथौड़े से तोड़ना पड़ता है वो। Pulp of fruits like guava, जो दाने दाने से आते हैं गुआवा के खाते हुए। पियर, पियर में भी दाने दाने से आते हैं ना दांतों के नीचे। सपोटा, चीकू। Seed coat of legumes, legumes का सीड कोट हार्ड होता है। लीव्स ऑफ टी, ये दो प्रकार के होते हैं, sclerenchyma is of two types.
Sclerenchyma is of two types, fibres and sclereids. Fibres थोड़े लंबे होते हैं, स्क्लेरीड्स गोल होते हैं, उनमें ज़्यादा कुछ फर्क है नहीं। स्क्लेरीड्स में देखो ये ल्यूमेन है, ये थिक वॉल है जो कि लिग्निन की बनी हुई है, और ये प्राइमरी सेल वॉल है जो कि बाहर की साइड है। ये लिग्निन वाली ये अंदर है, ये लिग्निन है, ठीक है। स्क्लेरीड्स को देखो तो ये काफ़ी गोल शेप में है, इसमें पिट्स नजर आ रहे हैं, ल्यूमिन इसका बेचारी का इतना सही रह गया, ठीक है, और thick cell wall made up of lignin. चलो आगे, इसी के साथ हमारा परमानेंट टिश्यू का सिंपल परमानेंट टिश्यू खत्म हो रहा है। कोई दिक्कत यहां तक? कोई दिक्कत? बोलो, अरे बोलो, अरे बोलो, अरे बोलो बोलो, एनाटमी करने आए हैं बच्चे, बोलो जल्दी बोलो। हाँ भाई, मॉलिक्यूलर बेसिस का तीसरा पार्ट करा दूंगी, तेरे neet में जाने से पहले करा दूंगी, चिंता मत कर तू, ठीक है। तुम्हारे neet के एग्जाम हॉल में घुसने से पहले मैं करा दूंगी। चलो बढ़िया, बहुत बढ़िया, चलो आ जाओ कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू पे चलेंगे। अभी तक अपन ने क्या किया, क्या है यार ये, अभी तक मेरिस्टेमेटिक टिश्यू किया है, परमानेंट का सिंपल परमानेंट कर लिया है, कॉम्प्लेक्स परमानेंट में दो है, जाइलम फ्लोएम। तो हम सबसे पहले जाइलम की बात करेंगे। जाइलम में चार प्रकार के सेल्स होते हैं। ये इसका नाम कॉम्प्लेक्स परमानेंट इसीलिए है क्योंकि इसमें एक से अधिक प्रकार के सेल्स हैं, ठीक है। वेसल ट्रैकिड्स, जाइलम पेरेन्काइमा और जाइलम स्क्लेरेन्काइमा, स्क्लेरेन्काइमेटस मतलब xylem fibres. Conducting tissue for water and minerals from root to stem and leaves, uni एक ही डायरेक्शन में ट्रांसपोर्ट होता है, ठीक है। लेकिन सिर्फ वाटर और मिनरल्स ही नहीं ट्रांसपोर्ट होते, साथ में क्या क्या होता है, मैं बार बार इसलिए बता रही हूँ क्योंकि क्वेश्चन आ गया था, बच्चे गलत करके आ गए थे, तो मेरा दिल धड़कता है जब बच्चे गलत करके आते हैं। मैं ही ना गलत कराऊँ इस बार पेपर में, कुछ ज़्यादा ही धड़क जाएगा। चलो आओ सुनो, organic nitrogen, inorganic nitrogen, organic phosphorus और सल्फर भी इसमें से ट्रांसपोर्ट होता है, प्लस हार्मोन्स। मैकेनिकल स्ट्रेंथ मिलती है भैया, बहुत तगड़ी मैकेनिकल स्ट्रेंथ मिलती है, ठीक है। जाइलम में खासकर वेसल्स जो होती है ना, वो बहुत तगड़ी मैकेनिकल स्ट्रेंथ होती है, मोटी मोटी होती है वेसल्स, ठीक है, लिग्निफाइड वॉल्स। जिम्नोस्पर्म्स की वुड को सॉफ्ट वुड भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है सॉफ्ट वुड? कि भैया तुम्हारे पास जाइलम तो है लेकिन उनके पास जाइलम वेसल्स एब्सेंट होती है, तो वेसल्स मेन स्ट्रेंथ देती है। तो जब जाइलम वेसल ही एब्सेंट है तो फिर उसको सॉफ्ट वुड बोल देते हैं, ठीक है। एक बार पीवाई क्यू आया था इसलिए बता रही हूँ, पुराना पीवाई क्यू है। जाइलम, ठीक है, जाइलम वेसल्स, ट्रैकिड्स, पेरेन्काइमा और फाइबर्स। वेसल्स की बात करें तो ये एब्सेंट हैं जिम्नोस्पर्म में। जिम्नोस्पर्म की बेइज्जती, सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट ही जाइलम का तुमने नहीं दे पाया है जिम्नोस्पर्म को, सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है वही नहीं दिया तुमने जिम्नोस्पर्म को। वेसल्स डेड है, वेसल्स डेड है, ब्रॉड ल्यूमेन है, ठीक है, चौड़ा ल्यूमेन है, मल्टी सेलुलर है, एक सेल के बाद दूसरे सेल ऐसे नीचे नीचे रखा हुआ है, नीचे नीचे रखा हुआ है, बीच में इनके सेल्स के ऐसे छेद है जिससे पानी ऐसे ऐसे ऊपर जा रहा है, ठीक है। ये इनके पास पिट्स हैं, गड्ढे हैं, लिग्निफाइड वॉल्स हैं और डेड विदाउट प्रोटोप्लाज्म है। कोई प्रोटोप्लाज्म नहीं, अंदर सब खाली, एपोप्लास्टिक पाथवे, इनका पूरा पाथवे एपोप्लास्ट है। ध्यान देंगे इन बातों पे, ठीक है। ट्रैकीड्स भी डेड हैं लेकिन इनकी थोड़ी शेप अलग है, थोड़ा कम पानी कंडक्ट करती हैं क्योंकि बेचारी पतली होती हैं, कहाँ वेसल कहाँ ये ट्रैकीड छोटा सा, ठीक है। और ये ऊपर से बंद होती हैं, टेपरिंग एंड्स होते हैं इनके, ऐसे बंद होती हैं, तो ये क्या है, ऐसे यहाँ साइडवेज पानी का कंडक्शन करती है। तो इनकी एनसीईआरटी में फोटो देखी दी हुई है, पहचान जाना कौन सा ट्रैकीड है कौन सा वेसल है, मैं दिखा दूंगी अभी एनसीईआरटी खोल के। पेरेन्काइमा, तो पेरेन्काइमा हमेशा जिंदा होता है, पेरेन्काइमा नहीं मरता। देखो ये वही सिंपल टिश्यू है पेरेन्काइमा जो तुमने अभी पढ़ा है, पेरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा, स्क्लेरेन्काइमा, तो वो तो लिविंग ही है, तो लिविंग ही रहेगा। Thin cell walls of cellulose store fat, starch, tannin, basically storage करने का काम आ रहा है, plus radial conduction of water. देखो वाटर का कंडक्ट कंडक्शन ऊपर तो वेसल और ट्रैकिड से होएगा, लेकिन साइडवेज जो कंडक्शन है वो पेरेन्काइमा से होएगा, radial conduction of water. Fibres मरे हुए हैं सारे, स्क्लेरेन्काइमेटस होते हैं ये स्क्लेरेन्काइमा। फाइबर्स चाहे जाइलम के हो चाहे फ्लोएम के हो, स्क्लेरेन्काइमेटस होते हैं, ठीक है। हाईली थिकंड भैया तू स्क्लेरेन्काइमा तो तू हाईली थिकंड तो होगा ना, तेरे से किसी ने पूछा है? सेप्टेट और एसेप्टेट, सेप्टा हो सकते हैं बीच में, obliterated central lumen, central lumen बचा ही नहीं, ऑब्लिटरेटेड मतलब खत्म हो गया है। क्यों इतना मोटा तुम लिग्निन का वॉल बनाओगे तो अंदर कुछ बचेगा जगह तुम्हारे? नहीं बचेगा ना, तो बस वो हाल है, समझ रहे हो? आगे चलो। वेसल, ट्रैकीड, पेरेन्काइमा, फाइबर्स, कोई दिक्कत है तो बोलो, आगे चल रहे हैं। डायग्राम देखो, तो ये बेसिकली मैंने जाइलम का डायग्राम बनाया है जिसमें ये मोटे वाली तुम्हें वेसल नजर आ रही है जो तुमने जिम्नोस्पर्म को दी ही नहीं है, जिम्नोस्पर्म के मुंह से निवाला छीन लिया। देखो gymnosperms have vascular tissue, but pteridophytes के पास भी है, जिम्नोस्पर्म्स के पास भी है, बट जिम्नोस्पर्म्स के पास यार थोड़ी इज्जत होती है यार जिम्नोस्पर्म की, सीड बेयरिंग प्लांट है। एंजियोस्पर्म और जिम्नोस्पर्म सिर्फ दो ही तो हैं सीड बेयरिंग प्लांट, उसके पास तुमने ऐसे कैसे कर दिया यार, तुमने वेसल नहीं दी उसको, बट चलो क्या ही कर सकते हैं हम। This is tracheid, पतली पतली। अब तुम कहोगे मैम ये तो ओपन है, आपने कहा तो ऊपर से ओपन नहीं है, बेटा ये मैंने काट दी ना इसलिए दिखाई दे रही है, वैसे तो ये ऐसे क्लोज्ड है, फ्लोएम मोस्टली लिविंग, जैसे जाइलम मोस्टली डेड है, ठीक है। अब देखो यार, इतना नीचे ग्रेविटी के अगेंस्ट पानी लेके जाना है, कितनी मेहनत लगती है, तो बेचारी ने इतनी मेहनत करी कि मर गई। Xylem is mostly dead. Phloem को क्या करना है, आराम से जा रही है, ठीक है, कुछ ज़्यादा मेहनत नहीं करनी, ठीक है, तो वो मोस्टली लिविंग है। इसमें सीव ट्यूब्स भी लिविंग है, कंपेनियन सेल भी लिविंग है, पेरेन्काइमा भी लिविंग है, सिर्फ फाइबर्स डेड है। जाइलम में क्या था, सिर्फ पेरेन्काइमा लिविंग था, बाकी सब डेड थे। Transport food materials from leaves to other parts of the plant. Fluid materials माने चीनी का, चीनी का घोल सुक्रोज, सुक्रोज के रूप में ट्रांसपोर्ट होती है ना, ग्लूकोज के रूप में ट्रांसपोर्ट नहीं होती है, स्टार्च के रूप में स्टोर, स्टोर हो जाती है। Plus water plus hormones plus some inorganic salts, क्योंकि इनऑर्गेनिक सॉल्ट्स कहाँ से आए, क्योंकि जाइलम और फ्लोएम के बीच में थोड़ा सा एक्सचेंज होता है चीज़ों का। जाइलम फ्लोएम साथ साथ में कुछ कुछ एक्सचेंज कर लेते हैं, तो आप ऐसे नहीं कह सकते कि जाइलम इज टोटली इनऑर्गेनिक चीज़ें लेके जा रहा है और फ्लोएम टोटली ऑर्गेनिक चीज़ें लेके जा रही है, ऐसा नहीं है। गलत बातें सोचो भी मत। जिम्नोस्पर्म्स, अच्छा यहाँ पे, यहाँ तो जिम्नोस्पर्म के साथ और ज़्यादा बुरा करती है। वहाँ तो सिर्फ एक चीज़ ली थी कि चलो तुम्हारी मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें ले ली, अब यहाँ पे दो, दो चीज़ें ले ली, दोनों मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें, सीव ट्यूब भी ले लिया और कंपेनियन सेल भी ले गया। सीव ट्यूब की जगह दे दिया इनको सीव सेल, और कंपेनियन सेल की जगह दे दिया इनको एल्ब्यूमिनस सेल। इसको थोड़ा ध्यान देंगे, नोट करेंगे। मैं एक बार पानी की बोतल लेके आती हूँ अपनी। आओ, तो वहाँ तो बेचारों से वेसल लिया था, यहाँ से सीव ट्यूब भी ले लिया, सीव सेल दे दिया, कंपेनियन सेल भी ले लिया, एल्ब्यूमिनस सेल दे दिया। यार एक तो <laughs> सेटिंग की बहुत ज़रूरत है ज़िंदगी में, स्टूडियो सेटिंग्स की, ज़िंदगी में सेटिंग्स की नहीं, स्टूडियो सेटिंग की बात कर रही थी। तुम लोगों के दिमागों में पता नहीं कौन सी सेटिंग चल रही होगी। Thank you. एक बार मैं पानी पीने दो, रुको।
आ जाओ। Phloem, sieve tube, companion cell, parenchyma, fibre, सिर्फ ये डेड है, बाकी सब जिंदा है। ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती ना, तो सब लिविंग ही है। Sieve tube living without nucleus, अच्छा इनका अलग सीन है, इनका, इसका और इसका कौन सा सीन है? बाजीराव मस्तानी वाला। जैसे प्रियंका चोपड़ा और दीपिका पादुकोण का एक ही पति था, प्रियंका चोपड़ा ने कहा था ये लो मेरा पति, तुम्हारा भी पति है, ऐसा तो नहीं बोला था बट छीन लिया था दीपिका पादुकोण ने, वो अलग बात है। वैसे ही कंपेनियन सेल और सीव ट्यूब का एक ही न्यूक्लियस है, मतलब है तो न्यूक्लियस इसका कंपेनियन सेल का, लेकिन इसका न्यूक्लियस इसको भी कंट्रोल करता है, तो दोनों का एक ही कॉमन न्यूक्लियस है जो कि कंपेनियन सेल में है, है वो कंपेनियन सेल का न्यूक्लियस। सीव ट्यूब अपना you know मेहनत करते करते बेचारी अपना न्यूक्लियस गवा बैठी है, ठीक है। इसमें क्या है, ये लिविंग सेल है लेकिन न्यूक्लियस नहीं है। जैसे आरबीसी भी तो लिविंग सेल है, उसमें न्यूक्लियस नहीं है, तो तुम क्या नॉन लिविंग बोल दोगे उसको? ऐसे हम घटियापंथी नहीं कर सकते ना, हमें इज्जत देनी है आरबीसी को, सीव ट्यूब को भी इज्जत देनी है। तो इसमें साइटोप्लाज्म होता है लेकिन वो साइड में लगा होता है ऐसे, यहाँ पे रास्ता होता है ग्लूकोज के जाने का, ठीक है। So living without nucleus has protoplasm functionally controlled by the nucleus of companion cell, connected to companion cell by pit fields, ठीक है। कंपेनियन सेल लिविंग है, पैरेन्काइमेटस है, न्यूक्लिएटेड है, help in maintaining pressure gradient in sieve tube cells. ये क्या करता है, ग्लूकोज की तस्करी करते हैं ना ये मिलके, इसकी सुक्रोज को डालते हैं ना इधर से इधर, इधर से इधर, तो कंपेनियन सेल में पहले भरती है सुक्रोज, फिर वो वहां से फ्लोएम में डालता है, समझ गए। पैरेन्काइमा होता है, लिविंग होता है, फाइबर्स, बेटा इसके फाइबर्स बास्ट फाइबर्स बोलते हैं इनको, जूट के फाइबर्स वगैरह जो होते हैं वो फ्लोएम फाइबर्स होते हैं, जाइलम फाइबर्स नहीं होते वो। ये बहुत ही सुंदर फोटो बनाई हुई है, देखने ही में अति सुंदर। ये this is a sieve tube का सेल, सीव ट्यूब एलिमेंट बोल सकते हो आप इसको। ये एक दूसरे के ऊपर रखे होते हैं, इनकी जो बीच में जो सरफेस है, जो इनका कॉमन है, उसमें छेद होते हैं ऐसे, जिसमें से ग्लूको ये ग्लूकोज सॉरी सुक्रोज ऐसे पास कर सकती है। तो ये छलनी जैसे दिखते हैं, इसलिए इनको सीव प्लेट बोला जाता है। सीव का मतलब छलनी, इसीलिए इनको सीव ट्यूब भी बोला जाता है, क्योंकि इनमें छलनियां लगी हुई हैं। That is why they are called sieve tubes, ठीक है। जाइलम में भी लगी होती है, तो उसको क्यों नहीं सीव ट्यूब बोला जाता है, क्योंकि जाइलम में ऐसे छलनियां नहीं लगी होती, छेद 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 नहीं होता, बड़े बड़े ओपनिंग से होते हैं। इसमें क्या है, छे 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 छेद, ठीक है। ये साइड में आपको फ्लोएम पैरेन्काइमा नजर आ रहा है जो कि लिविंग सेल है, सारी लिविंग है यहाँ पे, जिस इस डायग्राम में सारी लिविंग है। बीच में आपको कंपेनियन सेल नजर आ रहा है, तेरा न्यूक्लियस आज से मेरा भी न्यूक्लियस है, ये इनका काम है, ठीक है ना। एंड then ये इसका साइटोप्लाज्म नजर आ रहा है जो साइड में पड़ा हुआ है, ठीक है। इसके एक एक पोर को सीव पोर बोलते हैं, ठीक है। I hope ये डायग्राम आपका क्लियर है।
कोई दिक्कत, कोई दिक्कत, कोई परेशानी, बोलिए। ये जो सुंदर सुंदर डायग्राम है ना, इन्हीं को बनाने में थोड़ा समय लग जाता है, सम, थोड़ा नहीं बहुत समय लग जाता है एक्चुअली, इसीलिए थोड़ा सा लेट हो जाती हैं आप लोगों की क्लासें। वैसे हम लोग कोशिश करते हैं कि टाइम पे आप लोगों को डिलीवर करें जो भी हम लोग बोल रहे हैं कि डिलीवर करेंगे। आओ फ्लोएम पैरेन्काइमा शुरू करूँ। सिर्फ फाइबर डेड्स हैं, हाँ, डेड्स नहीं हैं, डेड हैं। हाँ जी। I am from tenth class, I don't know what I am doing here. What are you doing here? वो तो तुम ही, तुम्हें ही पता है बेटा। और बोलो, फ्लोएम पैरेन्काइमा शुरू करें? चलो आगे सुनेंगे ध्यान से, ध्यान से, सारा फोकस इधर इधर, मेरी तरफ नहीं, साइड में, बोर्ड की तरफ, मेरी तरफ भी थोड़ा सा, क्योंकि मैं बोल रही हूँ। Phloem parenchyma live elongated tapering cylindrical cells, dense cytoplasm, cellulosic cell wall, ठीक है, stores food material, resins, latex, mucilage, absent in most monocots. देखो मतलब जब धोखा देने पे आते हैं तो हम किसी को भी धोखा देते हैं। पहले तो हम जिम्नोस्पर्म को धोखा दे रहे थे, ना हमने उसको वेसल दिया, ना हमने उसको सीव ट्यूब दिया, ना हमने उसको कंपेनियन सेल दिया। अब एंजियोस्पर्म एंजियोस्पर्म में लड़ाई है, डाइकॉट ने मोनोकॉट को नहीं दिया, क्या नहीं दिया? फ्लोएम पैरेन्काइमा नहीं दिया, डाइकॉट ने मोनोकॉट को ही नहीं दिया। So monocot has no phloem parenchyma, absent, ठीक है। फ्लोएम फाइबर्स, इसमें थोड़ी अजीब अजीब सी चीज़ें स्टोर की हुई हैं यार, रेजिन, लेटेक्स, म्यूसिलेज, चलो ठीक है, याद करना है अपने को, याद करना है। Phloem fibres, bast fibres, sclerenchymatous हैं, एब्सेंट इन प्राइमरी फ्लोएम। जो अब जानोगे प्राइमरी फ्लोएम क्या होता है, प्राइमरी फ्लोएम में नहीं होते लेकिन सेकेंडरी फ्लोएम में होते हैं, अनब्रांच्ड एंड पॉइंटेड होते हैं। Fibres of jute, flax, hemp, जितने आप ये कमर्शियल फाइबर्स यूज कर रहे हो ना जूट जाट के, वो फ्लोएम फाइबर्स हैं। इसी प्रकार से हमारा टिश्यू खत्म हो गया, meristematic tissue and permanent tissue. Meristematic में प्राइमरी एंड सेकेंडरी, परमानेंट में सिंपल एंड कॉम्प्लेक्स, सिंपल में पेरेन्काइमा, कोलेनकाइमा, स्क्लेरेन्काइमा, कॉम्प्लेक्स में जाइलम फ्लोएम, सब निपट चुका है। अब आ जाओ टिश्यू सिस्टम में। तो टिश्यू सिस्टम में बेटा आपके पास तीन प्रकार के टिश्यू सिस्टम देखने के लिए मिल रहा है, epidermal tissue system, ground tissue system and vascular tissue system. ये तीन प्रकार का सिस्टम है। जो ये वाला बाहर वाला है सबसे, ये एपिडर्मल टिश्यू सिस्टम है, ये रूट में, सॉरी शूट में, स्टेम में और रूट में दोनों मिलेगा। मतलब जो आपके एपिडर्मल सेल्स हैं वो एपिडर्मल टिश्यू सिस्टम में आएंगे, ठीक है। जो आपका स्टोमेटा है वो एपिडर्मल टिश्यू सिस्टम में आएगा। देखो आपको स्टेम में कुछ कुछ स्टोमेटा देखने के लिए मिलते हैं, हालांकि मैंने यहाँ नहीं बनाए, मोस्टली स्टोमेटा आपको लीव्स में देखने के लिए मिलते हैं, ठीक है। तो लीव्स में भी एपिडर्मल टिश्यू सिस्टम है। So stomata is a part of जो सबसे बाहर की कवरिंग है ना, तो जितने वो हैं वो बाहर की कवरिंग का पार्ट है, ठीक है। देन आपको ट्राइकोम्स मिलेंगे जो कि मल्टी सेलुलर है, ये भी एपिडर्मल सिस्टम का पार्ट है। इसका काम क्या होता है, कभी-कभी ग्लैंडुलर होते हैं, कोई चीजें सिक्रीट करते हैं, ठीक है, और कभी-कभी ये धूप से बचाने के लिए होते हैं, ऐसे छुपा लेते हैं स्टेम को, तो थोड़ा सा धूप को डिफ्लेक्ट कर देते हैं। देन बीच में जो है आपका वैस्कुलर सिस्टम है, वैस्कुलर सिस्टम माने जाइलम फ्लोएम, जाइलम फ्लोएम, और जाइलम फ्लोएम और एपिडर्मल के बीच में जो ये वाला, जो ये जितना ये पार्ट है, ये ग्राउंड टिश्यू सिस्टम है, जिसमें आप आगे पढ़ोगे कि कॉर्टेक्स होता है, एंडोडर्मिस होता है, पेरिसाइकल होता है, है ना, एवरीथिंग इज देयर। तो वो आपका ग्राउंड टिश्यू सिस्टम है। सिमिलरली रूट में देखो, यहाँ पे आपका एपिडर्मल सिस्टम हो गया, लेकिन यहाँ पे ट्राइकोम की जगह रूट हेयर हो है, रूट हेयर है, रूट हेयर यूनिसेलुलर है, ध्यान देंगे इस बात पे। और ये एब्जॉर्प्शन के काम आता है, आपको रूट से ही एब्जॉर्प्शन करनी है, स्टेम से तो कोई एब्जॉर्प्शन नहीं करनी, क्या स्टेम से भी एब्जॉर्प्शन करनी है? क्या एब्जॉर्ब करोगे, छोड़ दो ना स्टेम को, सारी एब्जॉर्प्शन रूट से करोगे। तो रूट का जो है एपिडर्मल सेल्स ही मॉडिफाई हो जाते हैं, ऐसे एक ही सेल लंबा सा हो गया, उसी को रूट हेयर बोल दिया, एब्जॉर्प्शन में काम आते हैं सिंगल सेल्ड, ट्राइकोम्स मल्टी सेलुलर, तो एपिडर्मल सिस्टम हो गया, अंदर वैस्कुलर सिस्टम वैसे ही जाइलम फ्लोएम, और ये आपका फिर ग्राउंड टिश्यू सिस्टम हो गया। टिश्यू सिस्टम इनको डिटेल में पढ़ना अभी अपन, आ जाओ। एपिडर्मल टिश्यू सिस्टम को आप थोड़ा डिटेल में पढ़ लेते हैं। स्टेम का और रूट का अलग अलग होगा, जो मैंने अभी बात बताई है वही बात है और कुछ ज्यादा है नहीं उसमें। मल्टी सेलुलर ट्राइकोम्स हैं, ठीक है जी, जो कि सिक्रेटरी हो सकती हैं या डिफ्लेक्ट सनलाइट हो सकती हैं। और इसके ऊपर क्या होता है, यहाँ पे एक ऐसे वैक्सी कोटिंग होती है जिसको क्यूटिकल कहते हैं। क्यों क्यूटिकल? ताकि वाटर लॉस कम हो, ठीक है, टू प्रिवेंट वाटर लॉस। अब रूट में नहीं होगी क्यूटिकल, क्यों? क्योंकि भैया रूट से वाटर लॉस कौन कर रहा है भाई, जमीन के अंदर गड़ी हुई है तो उससे तेरे से कौन पानी छीन लेगा? धूप छीनती है पानी, तेरे को धूप ही नहीं मिल रही, तू कहाँ से पानी तेरा छिन जाएगा? तो क्यूटिकल आपका सिर्फ स्टेम में मिलेगा, समझ में आ गया। प्लस आपको कहीं कहीं स्टोमेटा भी मिल सकता है, स्टोमेटा भी मिल सकता है, ठीक है। रूट में unicellular root hair for absorption, सिर्फ एक सिंगल सिंगल हेयर होंगे, नो क्यूटिकल। क्या करेगा तू क्यूटिकल का? कुछ नहीं। नो स्टोमेटा, क्या करेगा तू स्टोमेटा का? तो जमीन के अंदर है, तू क्या करेगा स्टोमेटा का? तुम कहोगे मैम फिर रूट कैसे गैशियस एक्सचेंज करती है, क्योंकि प्लांट्स में ऐसा तो होता नहीं कि गैसेस नीचे आ रही है रूट में। नहीं बेटा, रूट अपना ही गैशियस एक्सचेंज कर लेती हैं, सॉइल में ही छुपी हुई एयर से कर लेती हैं, ठीक है, लेकिन उनके पास स्टोमेटा नहीं होता है ना। वैसे बेचारों के पास होना तो चाहिए था, क्योंकि एक गैशियस एक्सचेंज तो इनको भी करना है, लेकिन नहीं होता, रूट में कोई स्टोमेटा नहीं होता। आगे चलो, Stomata as a part of epidermal system, तो आप बेसिक सी कुछ चीज़ें देख लीजिए, इस पे पीवाईक्यू आते हैं। ये जो अंदर बीन शेप के सेल्स हैं जिनके बीच में एक छेद है, ये पूरे टर्जिड सेल्स हैं, फूले हुए हैं इस वक्त पानी से। जब ये ऐसे होते हैं पिचके हुए, इनके अंदर पोटेशियम आयन भर जाता है, फिर उसके पीछे पीछे पानी आता है तो ऐसे फूल जाते हैं, पप, पप। तो इनके अंदर का जो छेद है उसको स्टोमेटा बोलते हैं। ये जो साइड में सेल्स होते हैं इनको गार्ड सेल्स बोलते हैं, ठीक है। बीन शेप्ड या किडनी शेप्ड गार्ड सेल्स बोलते हैं इनको, ठीक है। इनको खुलने में कुछ चीज़ें मदद करती हैं। क्या चीज़ मदद करती है? एक तो जो सेलुलोज के फाइबर्स हैं वो रेडियली पड़े होते हैं, ये neet में क्वेश्चन था, ठीक है। सेलुलोज के जो फाइबर हैं वो रेडियली अरेंज्ड होते हैं, तो वो उसको खुलने में हेल्प कर देते हैं, ठीक है। देन इनमें क्लोरोप्लास्ट भी होता है, तो ये फोटोसिंथेसिस भी कर सकते हैं, ठीक है जी। देन इनकी जो इनर वॉल है वो अच्छी खासी थिकंड होती है, जो ये इनर वॉल है ये अच्छी खासी थिकंड होती है ऐसे, और जो बाहर वाली वॉल है वो थिन है, ठीक है जी। इनके साथ जो सेल्स हैं, ये neet 2021 का क्वेश्चन ना हो कहीं, जो जस्ट गार्ड सेल के बाहर सेल्स हैं, जस्ट गार्ड सेल के बाहर सेल्स हैं, उनको सब्सिडरी सेल्स कहते हैं। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ भी लिख देती हूँ मैं, मैंने मार्क कर ही दिया है तो अभी मैं पीवाईक्यू देख रही थी, जस्ट गार्ड सेल्स के बाहर वाले सेल्स को सब्सिडरी सेल्स कहते हैं। सब्सिडरी सेल्स में कोई ऐसा क्लोरोप्ला ऐसे रेडियली अरेंज्ड वो नहीं है, सेलुलोसिक फिलामेंट्स नहीं है, ठीक है। उसके बाहर आपके नॉर्मल एपिडर्मल सेल्स होते हैं। जो ये सिस्टम है ना रेडियली अरेंज्ड, ये वो, ये सिर्फ गार्ड सेल का सिस्टम है, ध्यान रखना इस बात को। आगे चलेंगे, in grasses guard cells are dumbbell shaped, ये भी neet का क्वेश्चन है, neet पीवाईक्यू है। ग्रासेस के अंदर जो आपका गार्ड सेल है वो स्टोमेटा की इसका सॉरी डम्बेल की शेप का है ऐसे, ठीक है जी। और ये आपके साइड में सब्सिडरी सेल्स है, this is a subsidiary cell, ठीक है। Similarly here also subsidiary cell, इसके बीच में स्टोमेटल पोर है, ठीक है। और ये जो साइड में सेल्स हैं ये आपके एपिडर्मल सेल्स हैं। ये क्वेश्चन था ग्रासेस वाला, ध्यान रखेंगे। आगे चलेंगे, वैस्कुलर टिश्यू, चलें वैस्कुलर टिश्यू पे, can we move on to vascular tissue? चलें वैस्कुलर टिश्यू पे चलें।
हाँ छः बजे वाली क्लास होगी संपर्क। Ma'am I want to take more than you marks in NEET 2022। भैया मुझे तो बहुत ज़्यादा खुशी होगी, तुम सबके मेरे से ज़्यादा मार्क्स आए। और क्या चाहिए यार टीचर को, उसके स्टूडेंट्स के अच्छे मार्क्स आए। इसी के लिए तो दिन रात पसीना बहा रहे हैं, और क्या है ज़िंदगी में, और कुछ है बताओ। वैस्कुलर टिश्यू पढ़ते हैं। देखो वैस्कुलर टिश्यू में जाइलम फ्लोएम है, जाइलम फ्लोएम की अरेंजमेंट पढ़नी है हम लोगों को कि जाइलम और फ्लोएम कैसे अरेंज्ड हैं एक दूसरे के साथ। दो प्रकार से अरेंज हो सकते हैं, कॉन्जॉइंट और रेडियल। रेडियल में क्या है, जैसे कि ये जाइलम फ्लोएम पड़े हैं तो ये जाइलम फ्लोएम अलग अलग रेडियस पे पड़े हुए हैं। जाइलम अलग रेडियस पे पड़ा हुआ है, फ्लोएम अलग रेडियस पे पड़ा हुआ है। ये जाइलम है, ये फ्लोएम है। तो हमें ऐसे याद रखना है और कि रूट में किसी कोई डर नहीं है। हमें इसकी ट्रिक है याद करने की, ध्यान से सुनो। रूट और स्टेम में हमें याद करने होते हैं कि जाइलम फ्लोएम कैसे पड़े होते हैं, तो हमें याद कैसे रहेंगे, जब हम ट्रिक से याद करेंगे, नहीं तो हमें याद नहीं रहेंगे। देखो एक स्टेम है, वो धरती के ऊपर है, है ना, कोई भी गाय उसका <clears throat> खा सकती है कि आहा मज़े आ गया आज तो स्टेम खा के। रूट को जनरली लोग नहीं डैमेज कर सकते, ठीक है, किसी लकड़हारे का मन किया काट दिया स्टेम को, है ना, रूट को जनरली लोग नहीं काट सकते, कौन मिट्टी के अंदर जाके काटेगा। तो रूट में कोई खतरा नहीं है, स्टेम को बहुत खतरे हैं। ये अपने को याद करना है। अगर हम स्टोरी से याद करेंगे तो हम नहीं भूलेंगे neet के समय, जब हमारे ऊपर प्रेशर होगा और हमें लगेगा कि हम भूल जाएंगे भूल जाएंगे, तो हम नहीं भूलेंगे, समझ रहे हो। सो स्टेम में जहां बहुत खतरा है वहां जाइलम फ्लोएम साथ में लेटे होते हैं, जाइलम फ्लोएम एक ही रेडियस पे लेटे होते हैं, ठीक है। जैसे जैसे मान लो ये है, तो यहाँ पे जाइलम और यहाँ पे फ्लोएम, ठीक है, इनको बोलते हैं कॉन्जॉइंट वैस्कुलर बंडल। कॉन्जॉइंट मतलब ये क्योंकि ये जॉइंट है, ठीक है। तो जैसे कि तुम देख रहे हो यहाँ पे फ्लोएम, यहाँ पे जाइलम। आ, दो मिनट में जो एक चीज देखने दो, I need to see something. एक मिनट रुको, अपनी भावनाओं को रोको थोड़ी देर। एनसीईआरटी का एक डायग्राम चेक करना चाह रही हूँ। हम्म, हम्म, ऐसे दिया हुआ है, जाइलम ऐसे दिया हुआ है, ठीक है, सही है, ऐसे दिया हुआ है। ये जाइलम दिया हुआ है, ये फ्लोएम दिया हुआ है। ये भी दो प्रकार का है, ओपन और क्लोज्ड, ठीक है। जिसमें सेकेंडरी ग्रोथ होने की ओपननेस है, उसका दिल खुला हुआ है कि आओ मेरे अंदर सेकेंडरी ग्रोथ करो, उसे ओपन वैस्कुलर बंडल बोलते हैं। जिसमें नहीं होता, अरे यार उल्टा मार्क किया हुआ है, ये मार्क उल्टा किया हुआ है।
इसको क्लोज्ड बोलते हैं बेटा। देखो क्लोज्ड क्या है, जिसमें फ्लोएम और जाइलम है और उनके बीच में कोई मेरिस्टेमेटिक टिश्यू नहीं है। जिनके बीच में मेरिस्टेमेटिक टिश्यू नहीं होता ना, वो वो नहीं कर सकते, सेकेंडरी ग्रोथ नहीं कर सकते। दोबारा सुनो एक बार फिर से। स्टेम में है पहली बात तो ये एक दूसरे के साथ चिपक के बैठे हुए हैं, डर लग रहा है। ये रूट में है, डर नहीं लग रहा, इसलिए खुले खुले घूम रहे, कोई डर ही नहीं है, ठीक है। तो रेडियल वाले रूट में होते हैं, रेडियल वाले रूट में होते हैं और कॉन्जॉइंट वाले स्टेम में होते हैं। इतनी बात क्लियर है। अगली बात सुनो, रेडियल वाले रूट में, कॉन्जॉइंट वाले स्टेम में, इतनी बात क्लियर है। डर ज्यादा है ना, दोनों साथ साथ में लेट गए, ये अलग अलग लेटे हुए हैं। अब यहाँ देखो, स्टेम भी दो होगी, एक मोनोकॉट की स्टेम होगी, एक डाइकॉट की स्टेम होगी। सेकेंडरी ग्रोथ कहाँ होनी है, सिर्फ डाइकॉट में होनी है। तो डाइकॉट में सेकेंडरी ग्रोथ करने के लिए थोड़ा सा मेरिस्टेमेटिक टिश्यू दो। ये जो कैम्बियम है ये मेरिस्टम है, ठीक है, इससे आगे जाके सेकेंडरी ग्रोथ होगी, ठीक है। तो क्योंकि it is open to secondary growth, तो इसको हम बोलते हैं ओपन वैस्कुलर बंडल, ठीक है। यहाँ पे अगर तुम सारा ही उल्टा लिखा हुआ है यार, इवन ये भी उल्टा लिखा हुआ है। वो डायग्राम बनाने में थोड़ी सी गलती हो गई टीम से मेरी, कोई बात नहीं। तुम लोगों को समझ में आ गया, डाइकॉट में सेकेंडरी ग्रोथ होगी, सेकेंडरी ग्रोथ करने के लिए यहाँ पे तुम्हें मेरिस्टेमेटिक टिश्यू चाहिए, तो इसको ओपन वैस्कुलर बंडल बोलते हैं, ओपन कॉन्जॉइंट, उसको क्लोज कॉन्जॉइंट बोलते हैं। समझ में आ गया? जल्दी बोलो। हाँ मेघा, वो गलती से कर दिया था मार्क, गलती से मार्किंग उल्टी हो गई थी। जल्दी बोलो सुबर्णा, जल्दी बोलो, जल्दी बोलो। ये समझ में आ गया कि रेडियल रूट्स में होगा और कॉन्जॉइंट स्टेम में होगा। कॉन्जॉइंट जो ओपन होगा, सेकेंडरी ग्रोथ के लिए ओपन है, वो डाइकॉट में होगा, उसमें बीच में मेरिस्टेमेटिक स्ट्रिप मिल जाएगी। और जो कॉन्जॉइंट क्लोज्ड है, जिसका दिल बंद है, उसमें कोई सेकेंडरी ग्रोथ नहीं होगी, वो मोनोकॉट है। जल्दी बोलो, हो गया? आगे चले।
चलो अब हमें anatomy of stem and root करना है, ध्यान से दिमाग लगाओ। डाइकॉट की स्टेम करनी है, डाइकॉट की रूट करनी है, ये डाइकॉट है। मोनोकॉट की स्टेम करनी है और मोनोकॉट की रूट करनी है। कैसे पता चल रहा है ये मोनोकॉट है? ये कच्चा सा इसका स्टेम है, कोई सेकेंडरी ग्रोथ नहीं है, कोई मोटा तना नहीं है इसका। और यहाँ देखो इसका कितना मोटा तना है, इसका मोटा तना कैसे हुआ होगा, ये चौड़ा कैसे हुआ होगा? लेटरल मेरिस्टम से हुआ होगा, ये जो थिकनेस है ये लेटरल मेरिस्टम से हुई होगी, तो that means इसमें सेकेंडरी ग्रोथ होएगी रूट में भी और शूट में भी। इसमें कोई सेकेंडरी ग्रोथ नहीं है, ना रूट में ना शूट में। ऐसा नहीं है कि इसकी रूट में हो जाएगी बेटा, ये पूरा ही प्लांट बिना सेकेंडरी ग्रोथ के है, ठीक है। इसके दोनों जगह पे होगी, रूट में शूट में दोनों जगह पे होगी, और जिम्नोस्पर्म्स में होगी, ठीक है। जिम्नोस्पर्म्स अपन यहाँ पे करेंगे नहीं, अपन सिर्फ डाइकॉट मोनोकॉट की बात करेंगे। तो हमें स्टोरियाँ याद करनी है अब, ठीक है। डाइकॉट के लिए क्या स्टोरी याद रखनी है हमने? डाइकॉट की रूट में एक स्टार था, एक स्टार था ऐसे, ठीक है, छोटू सा स्टार था, ठीक है। और मोनोकॉट की रूट में सन था, चमकता हुआ सन, इतना ज्यादा चमकता हुआ सन, ऐसे आंखों में चुंधिया जाए, इतना ज्यादा चमकता हुआ सन। तो लोगों ने इसका बहुत मजाक उड़ाया, लोगों ने खिड़की खोली और लोगों ने अंदर झांका ऐसे और देखा, हाँ हाँ इतना बड़ा पेड़, उसकी रूट में इतना छोटा सा स्टार। बहुत मजाक उड़ाया इन लोगों ने, ये जो झांकते हुए लोग हैं, ठीक है। स्टार से हमें रूट की शेप क्या कहते हैं एनाटमी याद करने में मदद मिलेगी, और झांकते हुए लोगों से हमें स्टेम की एनाटमी, स्टेम की एनाटमी याद करने में हेल्प मिलेगी। मोनोकॉट की रूट में स्टार था, ये था सन था। तो ये सन की इतनी ज़्यादा रोशनी थी, इतनी ज़्यादा रोशनी थी कि लोगों ने इसके ऊपर एक चुन्नी चढ़ा दी कि यार ये आंखों में लग रही है लोगों की रोशनी ना, थोड़ी चुन्नी से ढक दो। और इस चुन्नी के ऊपर सितारे थे, हर जगह हर जगह सितारे थे। स्टोरी होगी। अब देखो कैसे हम स्टोरी को एक्चुअल स्ट्रक्चर में कन्वर्ट करेंगे। सबसे पहले हम आएंगे डाइकॉट की रूट में, स्टार याद करना है अपने को। डाइकॉट रूट, ये वाली चीज बाद में आ जाऊंगी मैं, पहले डाइकॉट रूट यहाँ पे देख लो। डाइकॉट रूट में सबसे बाहर एपिडर्मिस है, सब में एपिडर्मिस होएगी। रूट की एपिडर्मिस को एपिब्लेमा भी कहते हैं, ध्यान रखेंगे। रूट की एपिडर्मिस को एपिब्लेमा भी कहते हैं। और आपको ट्राइकोम दिख रहा है, सॉरी सॉरी रूट हेयर दिख रहा है, वो सब सही है। इसके जस्ट अंदर आते ही आपका ग्राउंड टिश्यू शुरू हो जाएगा। अब एक बच्चा पूछा था मैम ग्राउंड टिश्यू सिस्टम तो कराया नहीं, ग्राउंड टिश्यू सिस्टम अलग से नहीं करा पाते, जब हम ये अनाटमी पढ़ते हैं ना तभी हमें ग्राउंड टिश्यू सिस्टम पढ़ना होता है। एक मिनट, राजेश को कॉल कर लो।
तो ग्राउंड टिश्यू सिस्टम अभी पढ़ाऊंगी मैं, अलग से नहीं पढ़ेंगे हम, यही पढ़ेंगे। तो ग्राउंड टिश्यू सिस्टम का पहला लेयर जो होता है उसको कॉर्टेक्स बोलते हैं, ठीक है। कॉर्टेक्स हो गई जो कि पेरेन्काइमा से बनी हुई है। कॉर्टेक्स की दो लेयर्स नजर आ रही है यहाँ पे, एक तो कॉर्टेक्स की पेरेन्काइमेटस लेयर, एक कॉर्टेक्स की जो सबसे अंदर वाली लेयर होती है इसको बोलते हैं एंडोडर्मिस। ये कॉर्टेक्स की ही लेयर है। तो कॉर्टेक्स की दो लेयर्स हैं, एक पेरेन्काइमा, दूसरी एंडोडर्मिस। ये एंडोडर्मिस रूट्स में बहुत ही स्पेशल होती है क्योंकि जो भी चीज़ यहाँ से यहाँ ट्रांसपोर्ट होती है, जैसे यहाँ से तो एपोप्लास्टिक ट्रांसपोर्ट भी हो जाता है ऐसे ऐसे करके, है ना, लेकिन एंडोडर्मिस में उसको सिम्प्लास्ट में ही जाना पड़ता है ट्रांसपोर्ट में, क्योंकि एंडोडर्मिस के अंदर something called Casparian strips is present which is made up of suberin, जो कि हमारे you know सारी चीजों को सिम्प्लास्ट में लेके आती है। वाटर से इम्परवियस होती है ये, तो वाटर वगैरह एपोप्लास्ट से नहीं निकल पाते। It is a single layer of cells, endodermis, barrel shape cells, और उसमें सुबेरिन की एक स्ट्रिप है जिसको हम कैस्पेरियन स्ट्रिप बोल रहे हैं। Casparian strip is a feature of roots, it is never found in shoot. Shoot में क्यों मिलेगी भैया? क्या तुमको वहां से कुछ एब्जॉर्ब करना है? नहीं। क्या तुम्हें वहां पे गार्ड खड़े करने की कौन सा आयन आ रहा है, let me सी, ये आयन अंदर नहीं जाएगा, ये तुम you can only go. Endodermis में ये होता है ना कि हम डिसाइड करते हैं कौन सा आयन एब्जॉर्ब होना है कौन सा नहीं होना है ना, तो वो तो रूट का काम है ना absorption. So Casparian strip is not found in shoot. Endodermis will be found in shoot stem, but Casparian strip नहीं मिलेगी वहां पे, ठीक है। So endodermis, which is a part of cortex only, is a single layer of barrel shaped cells with suberin strip. ठीक है, उसके अंदर के सारे मटेरियल को स्टील कहते हैं। एंडोडर्मिस के अंदर के सारे उसको यहां से यहां तक, यहां से यहां तक, यहां से यहां तक, इसे स्टील कहते हैं। ध्यान रखो, एंडोडर्मिस के अंदर वाले सारे उसको स्टील कहते हैं। तो एंडोडर्मिस के अंदर हमें याद रखना होता है कि एक बंदा साइकिल चला रहा होता है, तो this is called pericycle. कहाँ गया? This is called pericycle which is parenchymatous. और यहाँ से आपकी रूट्स निकलेंगी, जो लेटरल रूट निकल रही है ना, ये पेरिसाइकिल से निकल रही है, ऐसे लेटरल रूट जो है आपकी पेरिसाइकिल से निकल रही है। उसके अंदर पेरिसाइकिल के अंदर आपका वैस्कुलर टिश्यू मिलता है। अभी तक वैस्कुलर टिश्यू कोई बात नहीं है। तो पेरिसाइकिल तक आपका सारा ग्राउंड सब्सटेंस हो गया, जो बच्चा ग्राउंड सब्सटेंस के बारे में पूछ रहा था मुझसे।
Cortex is the first layer of ground substance. Cortex की खुद की दो लेयर्स हैं, एक पेरेन्काइमा, अंदर एंडोडर्मिस। देन आपका आ गया कॉर्टेक्स के बाद आ गया आपका पेरिसाइकल, ठीक है, पेरिसाइकल। That mean ground substance में दो ही लेयर्स हैं, कॉर्टेक्स और पेरिसाइकल। कॉर्टेक्स के अंदर लेयर को बोलते हैं एंडोडर्मिस, राइट। इसके अंदर शुरू, अच्छा फिर आ गया अपना वैस्कुलर टिश्यू, ठीक है। वैस्कुलर टिश्यू में आपको देखो जाइलम नजर आ रहा है, ये ब्लू कलर में, this is your xylem, this metaxylem and protoxylem, this is your xylem, blue colour वाला, and phloem is yellow in colour, मतलब एक्चुअल कलर्स नहीं है, this is just to show you. Now see, since it's a root, you don't have any fear here, कोई डर है यहाँ पे तुम्हें? कोई डर नहीं है। तो कैसे बंडल्स मिल रहे हैं आपको? जाइलम अलग, फ्लोएम अलग, जाइलम अलग, फ्लोएम अलग, जाइलम अलग, रेडियल। रूट में कोई डर नहीं है, इसीलिए वो रेडियल हैं। समझ में आ गया रेडियल वैस्कुलर बंडल का मतलब क्या है? ऑल्सो डाइकॉट की रूट में स्टार है, अभी तुम्हें स्टार नहीं देखने के लिए मिला, ये रहा बेटा स्टार। जाइलम जो है काफी अंदर तक जाता है ऐसे, और ये ऐसा होता है जैसे कि ज्वाइन ही कर जाएगा, हालांकि ज्वाइन नहीं करता, but it goes very close to each other. तो can you see the star? Can you see the star? बीच में कोई वही नहीं है, स्पेस ही नहीं है इसके, ठीक है। ये ऐसे, ये वाला, ये दिस इज अ स्टार, बीच बीच में इसके फ्लोएम पड़ा हुआ है, ठीक है। जो, जो सन और जो स्टार है ना, वो जाइलम से बनेंगे, ऐसे याद रखो, क्योंकि ऐसे तुम सन भी बना सकते हो, तुम बोलो मैम ये रहे इतनी सारी रेज, सन ही बना दो इसका। तो पहली बात तो सन क्यों नहीं बन सकता इसका, क्योंकि इसमें पिथ नहीं होती, इनकॉन्स्पिकुअस पिथ, पिथ इतनी छोटी सी होती है, बिल्कुल छोटी सी, पिथ इज इनकॉन्स्पिकुअस, इनकॉन्स्पिकुअस होती है जो दिखती नहीं है, ठीक है। अगर तुम्हें सन बनाना था तो पिथ बड़ी रखनी थी ना, सन बनाना है तो इतनी बड़ी पिथ रखो, साइड में ऐसे रेज निकाल दो, ठीक है। तो इसकी पिथ नहीं है, तो स्टार में मैं ऐसे याद रखना, पिथ नहीं है ना, बीच में कोई गोला नहीं है, ठीक है। तो इसमें जो बंडल्स होते हैं वो चार ही होते हैं, दो से चार होते हैं जाइलम के बंडल्स, ठीक है। ये हो गया आपका anatomy ऑफ डाइकॉट रूट। अब एक और बात याद रखेंगे, जाइलम में अगर हम बात करें तो जब जाइलम बनना शुरू करती है, जो पहले जाइलम बनती है उसको प्रोटोजाइलम बोलते हैं, और जो जाइलम एंड में बनती है उसको मेटाजाइलम बोलते हैं। ध्यान समझ गए? प्रोटोजाइलम क्या होता है? पहले बनी हुई जाइलम, और मेटाजाइलम होती है बाद में बनी हुई जाइलम। लेकिन हमें इन बातों से कोई याद नहीं रखना, पहले और बाद में, तो मैं कुछ और याद रखना।
प्रोटो अंदर है या बाहर है, मतलब कि ये प्रोटो है या ये प्रोटो है, तुम्हें ये बात याद रखनी है। तो इसको याद करने की भी ट्रिक है। क्या? प्रोटो की करेंगे प्रोटेक्शन। क्या करेंगे? प्रोटो की करेंगे प्रोटेक्शन, प्रोटो से प्रोटेक्शन, प्रोटो की करेंगे प्रोटेक्शन, ठीक है। लेकिन कहाँ करेंगे प्रोटेक्शन? जहाँ प्रोटेक्शन की जरूरत है, और प्रोटेक्शन की जरूरत है स्टेम में, रूट में कोई डर नहीं। तभी तो बेचारे वैस्कुलर बंडल रेडियल घूम रहे हैं, क्योंकि रूट में कोई डर नहीं, इसीलिए प्रोटो भी खुल्लम खुल्ला घूमती है कि कोई डर नहीं। सो प्रोटो की प्रोटेक्शन सिर्फ स्टेम में होगी, रूट में कोई प्रोटेक्शन नहीं है, इसलिए प्रोटो बाहर की साइड है, कह रही मुझे कोई डर नहीं, आ जाओ जिसको आना है, मैं बाहर ही रहूँगी। शूट में उल्टा होगा, स्टेम में अलग होगा, स्टेम में ये प्रोटो अंदर छुप जाएगी। ओह मुझे बहुत डर लग रहा है, स्टेम में बहुत डर लगता है, बहुत डर लगता है, मुझे बहुत डर लगता है। तो प्रोटो को प्रोटेक्शन चाहिए स्टेम में, रूट में नहीं चाहिए। तो ये रही प्रोटो बाहर की साइड, और मेटाजाइलम है अंदर की साइड, ठीक है जी। वो इसी की कुछ बातें पढ़ा रही हूँ। Stele all tissues inside of endodermis, उसको स्टील बोलते हैं, मतलब pericycle vascular bundle pith, undergo secondary development. कौन? Dicot root. Trick, in roots protoxylem does not need protection, so exarch. ये एक्सार्क क्या है? ये एक्सार्क एंडार्क क्या है? ये प्रोटोजाइलम और मेटाजाइलम से रिलेटेड चीज है। जब प्रोटोजाइलम बाहर है तो एक्सार्क बोलते हैं, जब प्रोटोजाइलम अंदर है तो एंडार्क बोलते हैं, ठीक है। ध्यान से सुनो, दोबारा सुनो। प्रोटोजाइलम को रूट में कोई प्रोटेक्शन नहीं चाहिए तो वो बाहर है। जब प्रोटोजाइलम बाहर है तो उसको एक्सआर्क बोलते हैं, ठीक है। तुम बोलोगे मैम मेटा से क्यों नहीं याद कर रहे, मेटा तो अंदर है ना, तो उसको क्यों हम एक्सआर्क बोल रहे हैं? मेटा को बाहर में जान दो, जिस तुमने फ्लोएम को बाहर में जान दिया, फ्लोएम में भी तो होता होगा प्रोटोफ्लोएम मेटाफ्लोएम, फ्लोएम की तो बात नहीं कर रही मैं, तो हमने हर किसी को इंपॉर्टेंस देनी नहीं ना। फ्लोएम को हटाओ, वैसे ही मेटाजाइलम को हटाओ, बाहर में जा, हमें सिर्फ प्रोटोजाइलम से फर्क पड़ता है ना फ्लोएम से, मेटाफ्लोएम से, ना मेटा प्रोटोफ्लोएम से, ना मेटाजाइलम से, सिर्फ प्रोटोफ्लोएम से फर्क पड़ता है। प्रोटो को चाहिए प्रोटेक्शन, और प्रोटेक्शन मिलेगी सिर्फ स्टेम में। यहाँ पे प्रोटो बाहर है तो एक्सार्क, ध्यान रखो। Also radial vascular bundles because xylem and phloem are not afraid here. ये रियल नहीं, अगर कोई स्कूल का बच्चा पढ़ रहा है तो अपनी स्कूल में नहीं लिखाना कि xylem and phloem are not afraid here, that is why there is radial bundle. And also proto does not need any protection here, that why it is exarch. ऐसे मत कर लेना, it is just for learning.
समझ में आया? आगे चलूं, जल्दी बोलो। ये याद करने के लिए ट्रिक है, दिमाग खराब करने के लिए ट्रिक नहीं है। टीचर का दिमाग खराब करो, स्कूल वाला टीचर सिर पकड़ के बैठ जाए, दीवार में मार दे सिर कि ऐसे बच्चे को पढ़ाने से पहले मैं मर क्यों ना गया। हम्म, देखो epiblema root hair, ground tissue system, ground tissue system में कॉर्टेक्स, पेरेन्काइमा वाला और then endodermis, endodermis barrel shaped cells with Casparian strips, खत्म बात। देन उसके अंदर पेरिसाइकल, उसके अंदर सारा मटेरियल स्टील, एंडोडर्मिस के अंदर सारा मटेरियल स्टील, पेरिसाइकल और वैस्कुलर टिश्यू और पिथ सब स्टील, ठीक है। पेरिसाइकल से लेटरल रूट्स निकलेंगी, पेरिसाइकल के अंदर वैस्कुलर टिश्यू पड़ा होगा, वैस्कुलर टिश्यू रेडियल है, जाइलम फ्लोएम अलग अलग रेडियस पे पड़ा हुआ है, पिथ बिल्कुल छोटी है, inconspicuous pith. Then protoxylem is outside, so exarch. Monocot root में डिफरेंसेस देखेंगे, कुछ डिफरेंसेस हैं, कुछ सिमिलैरिटीज हैं। सिमिलैरिटी जैसे कि रूट हेयर, जैसे कि एपिब्लेमा, एपिब्लेमा या एपिडर्मिस कुछ भी लिख लो, ये तो सेम ही है। कॉर्टेक्स सेम ही है, एंडोडर्मिस सेम ही है, क्योंकि रूट है ना, रूट है तो एंडोडर्मिस तो होगी ना, कैस्पेरियन स्ट्रिप भी होगी, everything is same, pericycle is same, Casparian strip is same, everything is same. सिर्फ क्या फर्क है मोनोकॉट रूट में, सिर्फ वैस्कुलर बंडल का फर्क है, सिर्फ वैस्कुलर बंडल का फर्क है। वो भी रेडियल तो दोनों ही हैं क्योंकि दोनों ही रूट्स हैं, रूट्स में डर नहीं लगता, जब डर नहीं लगता तो रेडियल होगा ना दोनों साइड में, और एक्सार्क ही है यहाँ पे क्योंकि रूट्स में एक्सार्क ही होता है, चाहे वो मोनोकॉट रूट हो चाहे वो डाइकॉट रूट हो। अगर रूट है तो रेडियल है, रूट है तो रेडियल है, रूट है तो रेडियल है, और रूट है तो एक्सार्क है, चाहे वो मोनो हो चाहे डाई हो, फर्क नहीं पड़ता अपने को, ठीक है। सिर्फ क्या फर्क है, सिर्फ ये फर्क है कि इसमें जाइलम के पीसेस ज्यादा हैं, उसमें सिर्फ चार पीस थे, इसमें देखो एक दो तीन चार पांच छह, और पिथ बहुत बड़ी है अंदर, देखो सूरज बन गया, पिथ बहुत बड़ी है, यही फर्क है और कोई फर्क है ही नहीं। मोनोकोट डाई में सिर्फ इतना सा फर्क है, उसमें स्टार है इसमें सन है, बाकी कोई फर्क ही नहीं है। स्टार में क्या है, सिर्फ चार बंडल्स थे जाइलम के और पिथ छ-, बिल्कुल छोटी इनकॉन्स्पिकुअस थी, यहाँ पे पिथ बहुत बड़ी है और ज्यादा बंडल हैं जाइलम के, छह बंडल हैं, इसको पॉली आर्क कंडीशन बोलते हैं, पॉली आर्क। और एक्सार्क यहाँ पे भी है, प्रोटोजाइलम यहाँ है पीछे है, ठीक है, मेटाजाइलम अंदर है, तो एंडार्क यहाँ पे भी है, सॉरी सॉरी एक्सार्क, एक्सार्क यहाँ पे भी है, रेडियल बंडल यहाँ पे भी है, ये फ्लोएम है येलो वाली, और ये पिथ है, पिथ लार्ज है। सो सन से याद रखेंगे, मोनोकॉट रूट, छोटे से पौधों के रूट में इतना बड़ा सन, छोटे से पौधे के रूट में इतना बड़ा सन, समझ रहे हो, इतने बड़े पौधे के रूट में, डाइकॉट के रूट में इतना सा स्टार। आगे चलो, स्टेम पे आ रही हूँ, स्टेम पे आ रही हूँ। ट्रिक है फियर, ट्रिक है फियर। बहुत डर लगता है बाबूजी, थप्पड़ से डर नहीं लगता बाबूजी, प्यार से लगता है। तो स्टेम में सबको बहुत डर लगता है, जैसा कि हम देख रहे हैं। तो बंडल्स होंगे कॉन्जॉइंट, जाइलम फ्लोएम के ऊपर चढ़ के बैठ जाएगा कि बहुत डर लग रहा है, मैं अलग से नहीं बैठूँगा, एक ही साथ रहेंगे दोनों भाई, जाइलम फ्लोएम इकट्ठे, इसको क्या बोलते हैं, कॉन्जॉइंट वैस्कुलर बंडल। ठीक है, डर ही बहुत है स्टेम में, डर ही बहुत है, बहुत ज़्यादा डर है भाई, बहुत ज़्यादा डर है, डर का समा है यहाँ पे। ठीक है, जैसे हम छोटे होते किलविश से डरते थे ना, शक्तिमान देखे हो, तो उसमें किलविश होता था मेन विलन, आत्मा कांप जाती थी हमारी, किलविश ऐसे ऐसे वो बना के रखता था, जैसे अपने आजकल मार्वल मुर्वल में होते हैं ना एंटमैन, ये वो, खैर एंटमैन तो अच्छा हो गया, मतलब खराब वाला थैनोस थूनोस, वहाँ हमारे पास थैनोस नहीं होते थे जब हम छोटे होते थे, हमारे पास शक्तिमान के एडवर्सरीज होते थे ऐसे अजीब अजीब से, और हम सोचते थे भाई भाई रात को ना आ जाए जब सूसू करने के लिए उठे तो, समझ रहे हो। तो जितना डर हमें उस टाइम लगता था, स्टेम में उतना ही डर लग रहा है सबको, बहुत फियर है, बहुत फियर है। तो पहली बात तो कॉन्जॉइंट वैस्कुलर बंडल हो जाएँगे। ऑल्सो जो जाइलम है, जो जाइलम है, बारिश आ गई, खुशी बहुत होती है मुझे बारिश आने पे। जो जाइलम है उसका जो प्रोटोजाइलम है वो अंदर छुप जाएगा इस बार, क्यों, प्रोटो को चाहिए प्रोटेक्शन स्टेम में, तो एंडार्क कंडीशन बन जाएगी इस बार, तो कॉन्जॉइंट बंडल्स बन जाएँगे और एंडार्क कंडीशन बन जाएगी। ये दो चीजें ध्यान रखनी है। आ जाओ, dicot stem trick is fear, conjoint vascular bundle, ठीक है, ये तो मैंने बता दिया। ओपन बंडल, क्योंकि ये डाइकॉट की स्टेम है, भाई से कोई पंगा नहीं लेगा, तो ओपन होगा क्योंकि उसमें एक मेरिस्टेमेटिक स्ट्रिप पड़ी होगी बीच में, केम्बियम बोलते हैं उसको, इंट्राफेसिकुलर केम्बियम बोलते हैं, ठीक है, वो पड़ी हुई है वहाँ पे, तो ओपन है क्योंकि तो you are open to secondary growth ना, तो ओपन वैस्कुलर बंडल है। Then proto protoxylem needs protection, so inside endarch condition है।
नहीं याद रहे तो ऐसे याद रखना, अगर फिर भी भूल जाओ तो ऐसे याद रखना, चिड़िया अंडे कहाँ देती है, रूट पे देती है या शूट में देती है? कोई ऐसी चिड़िया जो तुमने देखी हुई हो कि मैं तो मिट्टी के नीचे चली जाऊंगी, ठीक है, ऐसे सुरंग बना के वहां पे अंडे दूंगी, ऐसा नहीं होता। चिड़िया जनरली पेड़ के ऊपर अंडे देती हैं, शूट में देती हैं अंडे। सो ये देखो मेरे को क्या हैबिट पड़ी हुई है रेसलर की तरह ऐसे ऐसे करने की। तो एंडार्क अंडे से याद रख लेना कि भैया स्टेम में एंडार्क कंडीशन है, क्योंकि अंडे हमेशा स्टेम पे दिए जाते हैं, रूट में नहीं दिए जाते, ध्यान रखना एक बार। आ जाओ डाइकॉट स्टेम। अब तुम्हें अगर स्टोरी याद है तो डाइकॉट स्टेम में क्या था? डाइकॉट स्टेम में पड़ोसी लोग आके बहुत ही मजाक उड़ा रहे थे ऐसे, ओह just a star is there, oh my god just the star is there, no sun, है ना, मजाक उड़ा रहे थे ये लोग। तो ऐसे ही हमें कुछ स्टेम का स्ट्रक्चर देखने के लिए मिलेगा। ये रहे वो मजाक उड़ाते हुए लोग, ठीक है। क्या होता है, स्टेम को ज्यादा सपोर्ट चाहिए रूट से, रूट से अधिक सपोर्ट चाहिए। यार टाइम कम है, आज साढ़े पाँच तक मुझे क्लास खत्म करनी है, क्योंकि मुझे छः बजे टेस्ट लेना है तुम्हारा, मुझे छः बजे टेस्ट लेना है, टेस्ट देने आ जाना स्पेशल क्लास में, मॉक टेस्ट है तुम्हारा होल सिलेबस। दस दिन मैं मॉक टेस्ट ले रही हूँ, एक जुलाई से दस जुलाई। अगर जिन बच्चों को नहीं पता, अब आगे बच्चे अब जान लो, ठीक है, और टेस्ट देने पहुंच जाना छः बजे। लिंक जो है इस क्लास के नीचे भी मैं कोशिश करूंगी डलवा दूं, और नहीं तो टेलीग्राम पे आके ले लो, नहीं तो अनअकैडमी ऐप पे आ जाओ, ritu rattewal लिखो, वहां मिल जाएगा तुम लोगों को। देखो स्टेम को ज़्यादा सपोर्ट चाहिए एज कंपेयर टू रूट, तो हमें कुछ अलग से इंतजाम करने पड़ेंगे उसके लिए। अब यहाँ देखो इसमें क्या है, this is epidermis, this is trichome. अब भैया स्टेम है तो ट्राइकोम और क्यूटिकल नई चीजें आ गई, रूट हेयर होगा नहीं यहाँ पे। पहली बात तो एपिडर्मल सिस्टम हो गया, प्लस कुछ स्टोमेटा भी मिल सकते हैं जो मैंने यहाँ नहीं बनाए। Then your cortex will be divided into three layers. Your cortex instead of two layers it will be divided into three layers. जो सबसे ऊपर वाली कॉर्टेक्स की लेयर है इसको बोलेंगे hypodermis, and to give mechanical strength to the stem because it is growing against the gravity, it is made up of collenchyma. Then normal cortical cells जो कि पैरेन्काइमा के बने होंगे, एंड then endodermis तो होती ही है inner most layer of cortex, जो कि ये रही एंडोडर्मिस, which is तीनों को मिला के कॉर्टेक्स बोल देंगे। बट यहाँ एंडोडर्मिस में एक खास बात है कि कैस्पेरियन स्ट्रिप्स नहीं है, करेंगे भी क्या होके, क्या करेंगी? कौन सा तुझे किसी का रास्ता रोकना है यहाँ, रास्ता तो सब रूट में रोका जाता है, तो तू कुछ नहीं है यहाँ पे, बस स्टार्च की एक शीथ है, स्टार्ची शीथ है, स्टार्च शीथ भी बोल देते हैं इस एंडोडर्मिस को। तो एक तो डिफरेंस ये आ गया पहली बात। दूसरा यहाँ पे पेरिसाइकल आ गया, लेकिन पेरिसाइकल सेमी ल्यूनर पैचेस में पड़ा हुआ है, अर्ध चंद्रमा जैसे पैचेस में पड़ा हुआ है यहाँ पे, जो इतने अच्छे अर्ध चंद्रमा तो नहीं लग रहे हैं, बट मैंने अपनी तरफ से कोशिश करी है बनाने की। पेरिसाइकल is अर्ध चंद्रमा के रूप में पड़े हुए हैं, शेप में पड़े हुए हैं, सेमिल्यूनर पैचेस, और ऑल्सो भी पेरेन्काइमा के नहीं बने हुए हैं, क्योंकि तुझे अब लेटरल रूट तो नहीं बनानी, लेटरल रूट तो रूट में बनानी है ना, तो अभी स्क्लेरेन्काइमा के बना दो ताकि थोड़ा सपोर्ट अच्छे से आए। पेरिसाइकिल स्क्लेरेन्काइमेटस। अब देखो सपोर्ट के लिए दो चीजें आ गई, क्या क्या सपोर्ट के लिए आया, क्या दो चीजें सिर्फ सपोर्ट के लिए आई हैं अभी जो पहले नहीं थी। हाइपोडर्मिस पहले कहाँ वजूद था इसका, एंड ये पेरिसाइकिल, दोनों सपोर्ट के लिए, स्क्लेरेन्काइमा सपोर्ट, कॉलेनकाइमा सपोर्ट, ठीक है। पेरिसाइकिल के अंदर तेरे पास वैस्कुलर बंडल आएगा, वैस्कुलर बंडल अब रेडियल नहीं हो सकता, अब जाइलम फ्लोएम के सिर पे चढ़ जाएगा, कहेगा यार प्लीज मुझे बचा ले यार, मुझे बहुत डर लग रहा है। तो यहाँ पे तू देख रहा है, ये देखिए यहाँ पे देख, यहाँ पे देख, ये जाइलम है ब्लू वाला, this is xylem, और जो येलो वाला ये फ्लोएम है, और इनके बीच में तुझे कैस्पी वो मिल रही है, आ, कौन सी स्ट्रिप होती है ये, कैम्बियम स्ट्रिप मिल रही है, क्योंकि ओपन बंडल है, क्योंकि तू स्टेम है ना, डाइकॉट की है ना, तो डाइकॉट में तो ओपन ही मिलना है, समझ रहे हो। सो, गला थक गया मेरा यार, सुन दोबारा सुन, दोबारा सुन। जाइलम फ्लोएम के ऊपर चढ़ा हुआ है, उसके सिर पे बैठ गया जाके, बीच में कैम्बियल स्ट्रिप है, so open conjoint vascular bundle है डाइकॉट स्टेम में, ठीक है। और जाइलम में भी अंदर की साइड कौन सा है, प्रोटोजाइलम या metaxylem? Proto needs protection here, तो ये प्रोटोजाइलम है, तो एंडार्क कंडीशन है यहाँ पे, वही मैंने बस लिखा हुआ है सब यार। ये प्रोटोजाइलम है, ये मेटाजाइलम है, देखिए प्रोटोजाइलम बताई हुई है, ये मेटाजाइलम बताई हुई है। अपने हिसाब से तो मैं बहुत अच्छे डायग्राम्स लेके आ रही हूँ यार। और इसको एंडार्क बोलते हैं, ठीक है। मेडुलरी रेज थोड़ा सा ठीक से मार्क नहीं हुई, इसके बीच में जो टिश्यू है ना, ये मेडुलरी रेज है, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये वाला मेडुलरी रेज है, ठीक है। और यहाँ आपको पिथ देखने के लिए मिल गई, ठीक है। ये pith parenchyma with large intercellular spaces, done. अब हम आएंगे मोनोकॉट स्टेम में, आओ स्टोरी देख लेते हैं उसकी। मोनोकॉट स्टेम में चुन्नी ओढ़ी हुई है विद सितारे, आओ इसकी एनाटॉमी देख लें। मोनोकॉट स्टेम, पहली बात तो तू मोनोकॉट है तो तू तो चुप रह, ओपन नहीं हो सकता, तू क्लोज्ड, और तू स्टेम है तो conjoint vascular bundle, closed conjoint vascular bundle, ठीक है। फ्लोएम पेरेन्काइमा एब्सेंट, क्यों? Why is phloem parenchyma absent here? क्योंकि तू मोनोकॉट स्टेम है, डाइकॉट ने मोनोकॉट को ही धोखा दे दिया। अच्छा सिला दिया तूने मेरे प्यार का, यार ने ही लूट लिया घर यार का। Phloem parenchyma absent in monocot stem. Water containing cavities in vascular bundles, vascular bundles के अंदर वाटर कंटेनिंग कैविटीज होती हैं। नो सेकेंडरी ग्रोथ कहाँ से होगा, तो मोनोकॉट है ना। आओ देखें, सितारे वाली चुन्नी देख लें। एपिडर्मिस मार्क नहीं किया मैंने, अपने को पता है ट्राइकॉम एपिडर्मिस। आगे देखो हाइपोडर्मिस कॉर्टेक्स का ही पार्ट है, लेकिन इसकी हाइपोडर्मिस स्क्लेरेन्काइमा की बनी हुई है, क्योंकि इसको पता है मुझे कोई सपोर्ट नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि तेरे अंदर सेकेंडरी ग्रोथ नहीं होगी। सेकेंडरी ग्रोथ से बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलती है, मोनोकॉट स्टेम में कोई सेकेंडरी ग्रोथ नहीं होती है। तो अब इसकी स्टेम अपने ऊपर ही जिम्मा उठा लेती है स्ट्रेंथ लेने का, कहती है मेरे पास कभी सेकेंडरी ग्रोथ नहीं होगी तो मैं खुद ही इतनी स्ट्रांग बन जाऊंगी, मुझे सेकेंडरी ग्रोथ की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। तो ये अपना हाइपोडर्मिस स्क्लेरेन्काइमा का बना के आती है, सबसे स्ट्रॉन्ग टिश्यू जो होता है। अगर मैं डाइकॉट स्टेम की बात करूं, वहां पे कॉलनकाइमा का था, क्योंकि डाइकॉट को पता था ना मेरी सेकेंडरी ग्रोथ हो जाएगी, मुझे इतनी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। इसको पता है मेरे लिए कोई नहीं आने वाला, और तुम्हें पता है जिन लोगों की कोई मदद नहीं करता वो अपनी मदद खुद कर लेते हैं, ठीक है, आत्मनिर्भर हो जाते हैं। तो ये हाइपोडर्मिस की होती है। Then उसके बाद कोई लेयर नहीं है, कोई लेयर है ही नहीं, बस बीच बीच में ये सब्सटेंस है जिसको हमने ग्राउंड सब्सटेंस बोला हुआ है, जो कि पेरेन्काइमा का है। और इस ग्राउंड सब्सटेंस में माता की चुन्नी में जैसे सितारे लगे होते हैं वैसे ही वैस्कुलर बंडल्स पड़े होते हैं, जो कि साइड में वैस्कुलर बंडल छोटे हैं और अंदर जैसे जाते हैं वो वैस्कुलर, वैस्कुलर बंडल बड़े हो जाते हैं, ठीक है। वैस्कुलर बंडल अगर तुम ध्यान से देखो तो जाइलम और फ्लोएम, और बीच में कोई कैम्बियल स्ट्रिप नहीं क्योंकि तू क्लोज्ड है, और तेरे अराउंड फिर से एक सपोर्ट के लिए टिश्यू है जो कि है bundle sheath which is sclerenchymatous, आत्मनिर्भर मोनोकॉट स्टेम। दो टिश्यू आए दोनों स्क्लेरेन्काइमा के, हाइपोडर्मिस और बंडल शीथ, बीच में पेरेन्काइमा पड़ा हुआ है, ठीक है। जाइलम है तुझे फिर पता है स्टेम है तो क्या होगा, एंडार्क कंडीशन होगी, प्रोटोजाइलम अंदर मेटाजाइलम बाहर, ठीक है जी, क्लोज्ड कॉन्जॉइंट, खत्म। Peripheral vascular bundles are smaller.
डन। सेकेंडरी ग्रोथ पे आ जाएं, बोलो बोलो, शुरू करूं? चैट ही देख रही हूँ, कुछ अच्छी बात लिखोगे तब तो बोलूंगी कुछ। लीफ लास्ट में है रुशि, लीफ जो है लास्ट में कराऊंगी, एंड में कराऊंगी। और बोलो। 2023 के मेरे बैचेस शुरू हो जाएंगे बेटा जुलाई में ही, ठीक है? तो अपनी सीट बुक कर लो अगर तुम 2023 की तैयारी मेरे साथ बायोलॉजी की ऐसे करना चाहते हो कि बस चमक जाए बायोलॉजी तुम्हारी, बायोलॉजी में सितारे लग जाएं जैसे मोनोकॉट की स्टेम में लगे हैं। अगर तुम ऐसी बायोलॉजी चाहते हो ना, बेदाग बायोलॉजी, तो 2023 के लिए सब्सक्रिप्शन ले लो और मेरे साथ पढ़ना शुरू करो। एक साल में देखो मैं तुम्हें कहाँ से कहाँ पहुँचाती हूँ। All connecting links are missing. ए गलत है ये कस्तूब। All missing links are connecting links, but all collecting connecting links are not missing links. जो मैंने बोला वो सही है। चलो, सेकेंडरी ग्रोथ क्या है? मोटापे में बढ़ोतरी सिर्फ डाइकॉट्स और जिम्नोस्पर्म्स में होगी, लेकिन जिम्नोस्पर्म्स, हाँ जिम्नोस्पर्म में भी होगी। Increase in girth of dicot stem and root, stem root दोनों में होगी सेकेंडरी ग्रोथ। किससे होगी? लेटरल मेरिस्टम से होगी। लेटरल मेरिस्टम दो प्रकार का है, वैस्कुलर कैम्बियम जो कि मैं तुम्हें अभी बनाकर बताऊंगी, एंड कॉर्क कैम्बियम जो कि मैं तुम्हें अभी बनाकर बताऊंगी। Vascular cambium forms secondary xylem and secondary phloem जो कि मैं तुम्हें अभी बताकर बनाऊंगी, बनाकर बताऊंगी। और cork cambium forms cork and secondary cortex जो कि मैं अभी तुम्हें बनाकर बताऊंगी।
Formation of cambial ring in dicot stem. आ जाओ डाइकॉट स्टेम। डाइकॉट स्टेम में हमने क्या पढ़ा था एनाटॉमी में? ऐसे लोग देख रहे हैं और हंस रहे हैं ऐसे। इसके अंदर तुमने यहाँ पे एक कैम्बियल स्ट्रिप देखी थी, एक मेरिस्टेमेटिक स्ट्रिप देखी थी कि नहीं देखी थी? तभी तो इसका जो वैस्कुलर बंडल है वो कॉन्जॉइंट ओपन कहलाता है, क्योंकि तेरे अंदर ओपननेस है सेकेंडरी ग्रोथ करने के लिए। तो ये ओपननेस कहाँ से आई है? ये ओपननेस आई है इस मेरिस्टेमेटिक टिश्यू से। इस कैम्बियम को बोलते हैं इंट्राफैसिकुलर कैम्बियम। इंट्रा मतलब के बीच में, जैसे इंट्रासेलुलर सिक्रीशन, सेल के अंदर ही सिक्रीशन हो रही है। एक्स्ट्रा सेलुलर सिक्रीशन यानी सेल के बाहर सिक्रीशन हो रही है। तो इंट्राफेसिकुलर कैम्बियम, जब सेकेंडरी ग्रोथ होने की बारी आती है तो तुम्हें पता है यहाँ पे these are medullary rays, यहाँ पे मेडुलरी रेज थी है ना, और वो पेरेन्काइमेटस थी। तो मेडुलरी रेज का कुछ पोर्शन पेरेंट वो हो जाता है, मेरिस्टेमेटिक हो जाता है, मतलब डी डिफ्रेंसिएशन हो जाती है। मेडुलरी रेज पेरेन्काइमा की बनी हुई है और वो पेरेन्काइमा वापस मेरिस्टम बन गया, तो इसको डी डिफ्रेंसिएशन बोलते हैं। That means it is a secondary meristem, primary meristem नहीं है ये, है ना। ये वाला, ये वाला जो मेडुलरी रेज की डी डिफ्रेंसिएशन से मेरिस्टेमेटिक टिश्यू बना है यहाँ पे। जैसे ही मेरिस्टेमेटिक हुआ, डी डिफ्रेंसिएशन हुई, ये रिंग पूरा हो गया। अब इसको कैम्बियल रिंग बोलेंगे। That means cambial ring ना तो आप पूरी तरीके से प्राइमरी कह सकते हो उसको, ना आप पूरी तरीके से सेकेंडरी कह सकते हो उसको, क्योंकि उसका कुछ पार्ट प्राइमरी है। जो इसके बीच वाला पार्ट है ये तो प्राइमरी है ना, ये तो पहले से ही था, लेकिन ये बाद में बना है, जो मेडुलरी रेज से बना है ये वाला, ये सेकेंडरी है, ठीक है। सो, इससे कैम्बियल रिंग कह देंगे। अब क्या होगा कैम्बियल रिंग में, ये अंदर की साइड भी सेल्स बनाने शुरू करेगा। यहाँ पे जाइलम है, यहाँ पे फ्लोएम है, है ना, अंदर की साइड जाइलम है, बाहर की साइड फ्लोएम है। तो अभी अंदर की साइड सेल्स बनाने शुरू करेगा। जो अंदर की साइड सेल्स बनाएगा उसको क्या बोलेगा, सेकेंडरी जाइलम, और बाहर की साइड सेल्स बनाने शुरू करेगा जिसको बोलेगा सेकेंडरी फ्लोएम। तो फ्लोएम की साइड सेकेंडरी फ्लोएम और जाइलम की साइड सेकेंडरी जाइलम बनाना शुरू कर देगा। एक्टिविटी ऑफ कैम्बियल रिंग, इससे पहले तो कुछ नहीं पढ़ना था ना, यहीं से पढ़ना था। सेकेंडरी जाइलम को हम वुड कहते हैं।
जो कैम्बियल रिंग बना उससे से सेकेंडरी जाइलम निकला। सेकेंडरी जाइलम बहुत ज़्यादा बनता है, सेकेंडरी फ्लोएम तो थोड़ा सा बनता है, सेकेंडरी जाइलम बहुत ज़्यादा बनता है, जो अंदर बनता है उसी को ही वुड कहते हैं। कैम्बियल रिंग के अंदर अंदर वाले सब्सटेंस को ही वुड कहते हैं। अब तुम कहोगे मैम कैम्बियल रिंग के अंदर अंदर सब्सटेंस में तो प्राइमरी जाइलम भी है, बेटा वो छोटा सा है, इतना सा रह गया प्राइमरी जाइलम, बिल्कुल पिथ में घुस गया प्राइमरी जाइलम अंदर जाके, ठीक है। बाकी सब सेकेंडरी जाइलम है, वो वुड है, ठीक है। और जब सेकेंडरी जाइलम अंदर बढ़ेगा तो वो बाहर वाले टिश्यूज को बाहर पुश करेगा, सब क्रश हो जाएगा। Secondary phloem crush, primary phloem crush, उसके पीछे क्या होता है? पेरिसाइकल, पेरिसाइकल क्रश, उसके पीछे क्या होता है? Endodermis crush, cortex crush, everything is crush because excessive growth of secondary xylem is formed more than secondary phloem. Secondary xylem is formed more than secondary phloem. Secondary phloem, primary phloem and other tissues are crushed. Everything outside vascular cambium is bark. समझ रहे हो क्या स्ट्रक्चर बना? ये वैस्कुलर कैम्बियम है, इसके अंदर तक ये पूरा सेकेंडरी जाइलम है, यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा थोड़ा प्राइमरी जाइलम बचा हुआ है, यही तो वुड है सेकेंडरी जाइलम। ये वैस्कुलर कैम्बियम है और इसके बाहर जितना टिश्यू है वो पूरा बार्क है, ये और ये के बीच में बार्क है, तो कुछ बचा ही नहीं, या तो वुड बची है तो बार्क बचा है, बार्क बचा है। दो लफ्जों की है ये कहानी, या है मोहब्बत या है जवानी। तो या तो मोहब्बत है या जवानी है, और कुछ है ही नहीं। या तो वुड है सेकेंडरी जाइलम या बार्क है। वैस्कुलर कैम्बियम के बाहर सारा टिश्यू बार्क है, वैस्कुलर कैम्बियम के बाहर सारा टिश्यू बार्क है। मतलब बार्क में क्या क्या आ गया? Secondary phloem, primary phloem, pericycle, endodermis, cortex, epidermis, everything is bark. आगे चलो, activity of cambial ring in dicot stem. Stem ही पढ़ रहे थे अभी तक हम, तो वही है जो मैंने अभी बनाया है। ये जो पर्पल कलर में बनाया है वो कैम्बियल रिंग है, जो बाहर येलो कलर में बनाई है वो सेकेंडरी फ्लोएम है, जो अंदर ब्लू कलर में बनाया है वो सेकेंडरी जाइलम है जिसको हम वुड कहते हैं।
जो अंदर बिल्कुल पिथ के पास छोटे छोटे बिंदु से बनाए हैं मैंने, जो बिल्कुल छोटू छोटू ऐसे यहाँ पे बिंदु से बनाए हैं यहाँ पे, ये प्राइमरी जाइलम है जो अंदर की तरफ छुप गया है, ठीक है। और पहले मेडुलरी रेज होती थी, है ना, रेडियल कंडक्शन ऑफ वाटर के लिए पैरेन्काइमा होता था वहां पे। अब यहाँ पे सेकेंडरी मेडुलरी रेज आपको देखने के लिए मिल गई हैं। एक्टिविटी ऑफ कैम्बियल रिंग समझ में आ गई है, secondary growth in dicot stem समझ में आ गई है। बोलो लाइक कर दो यार वीडियो, तुम लोग को बोलना पड़ता है ना, तुम लोग को बोलना पड़ता है, लाइक कर दो। बस सेकेंडरी ग्रोथ खत्म है। रूट में सेकेंडरी ग्रोथ का एक मिनट का काम है, एक मिनट का। सेकेंडरी ग्रोथ खत्म हो चुकी है ना, वेस्कुलर कैम्बियम की खत्म हो चुकी है, कॉर्क कैम्बियम की बची है अभी बस। सुनो, अब वुड के बारे में थोड़ी सी बातें पढ़ लेते हैं। Spring wood and autumn wood, ये जो स्प्रिंग वुड और ऑटम वुड है वो आपको टेम्परेट रीजन्स में ही देखने के लिए मिलती है, जहां पे टेम्परेचर का डिफरेंस आता है। उसमें क्या होता है, जो आपका वैस्कुलर कैम्बियम है वो कॉन्टिन्यूअसली सेकेंडरी जाइलम बनाता है, ठीक है। स्प्रिंग में वो बहुत जल्दी सेकेंडरी जाइलम काफी सारा बना देता है, तो वो सेकेंडरी जाइलम में सेकेंडरी जाइलम में वेसल्स बहुत मोटी मोटी बना देता है, ऐसे खुली खुली वेसल्स बनाता है। और यही कैम्बियम जब सर्दियों में बनाता है या ऑटम में बनाता है वुड, तो बहुत धीरे धीरे बनाता है और पतली पतली वेसल्स बनाता है ऐसे, ठीक है। कैम्बियल रिंग सेकेंडरी जाइलम बनाने की स्पीड में डिफरेंस कर देता है, भेदभाव कर देता है। कैम्बियल रिंग सेकेंडरी जाइलम बनाने की स्पीड में भेदभाव करता है। गर्मियों में वो तेजी से बनाता है, तो जब तेजी से बनाता है तो मोटी मोटी वेसल्स बनाता है, ठीक है। और जब सर्दियां होती हैं, ऑटम होती है, तो धीरे धीरे बनाता है, तो वेसल्स पतली पतली बनाता है। तो जो सर्दियों वाली जो वुड है वो डार्क कलर की नजर आती है, क्योंकि उसमें छोटी छोटी वेसल्स हैं, टाइट टाइट है, तो वो डार्क नजर आता है। और जो गर्मियों वाला है वो क्या कहते हैं, मोटी मोटी वेसल्स हैं, वो लाइट नजर आता है, लो डेंसिटी की वुड होती है, ठीक है। तो इन दोनों को मिला के, लाइट डेंसिटी और डार्क डेंसिटी को मिला के हम एनुअल रिंग बोल देते हैं। एनुअल रिंग्स काउंट करके आप प्लांट की एज बता सकते हो।
Autumn wood and spring wood form the annual ring used to estimate age of plant. समझ में आ गया स्प्रिंग वुड और ऑटम वुड क्या होता है? उसी प्रकार से हार्टवुड और सैपवुड क्या होता है। देखो हार्टवुड क्या होता है, जाइलम जितनी सेकेंडरी जाइलम बनी है उसके अंदर वाले रीजन में बहुत सारी चीजें स्टोर कर लेता है, जैसे कि रेजिन्स, टैनिन्स, ये सब। तो वो प-, पानी कंडक्ट करना बंद कर देती है। जैसे मान लो ये वुड है, दिस इज सेकेंडरी जाइलम या वुड, इसमें आपको रिंग्स नजर आते हैं, ऐसे ऐसे रिंग्स नजर आते हैं, वो एक अलग बात है, वो हमें पीछे पड़ा हुआ है। देन जो अंदर वाला रीजन है उसमें ये चीजें स्टोर कर लेती है और अंदर वाटर से परमेबल नहीं रहती, वाटर नहीं ट्रांसपोर्ट करता अभी इतना अंदर वाला रीजन। इसको हार्टवुड बोलते हैं अंदर वाले रीजन को। Inner secondary xylem dark brown due to deposition of tannins, resins, gums and oils. It is hard, durable and resistant to insect attack, doesn't conduct water, only gives mechanical strength. That means the core of xylem is dead. इसी को हार्टवुड कहते हैं, ठीक है। इसका दिल मरा हुआ है और जो साथ वाली जाइलम है इसमें कुछ भी स्टोर नहीं हो रहा, तो इससे पानी कंडक्ट होता है, इसको सैपवुड बोलते हैं, ठीक है। Peripheral region of secondary xylem lighter in colour, conduction of water. Then cork cambium की एक्टिविटी पे आ जाओ। कॉर्क कैम्बियम की एक्टिविटी पे आ जाओ। देखो वैस्कुलर कैम्बियम की एक्टिविटी की वजह से साथ वाला सारा टिश्यू डिस्ट्रॉय हो गया। वैस्कुलर कैम्बियम जब ग्रो कर रहा था अंदर तो उसने वुड बना दी, बहुत अच्छी बात है तुमने वुड बना दी, लेकिन तुमने बाहर, बाहर बार्क तो डिस्ट्रॉय कर दी सारी की सारी पुश कर करके, है ना। तो बाहर से, ए, प्रोटेक्शन के लिए एक नया सुपर हीरो जन्म लेता है जिसको बोलते हैं कॉर्क कैम्बियम। टूटा हुआ जो कॉर्टेक्स है उसके कुछ सेल्स मेरिस्टेमेटिक हो जाते हैं, फिर से डी डिफरेंशिएशन। टूटा हुआ जो कॉर्टेक्स है उसके कुछ सेल्स मेरिस्टेमेटिक हो जाते हैं, ठीक है। कॉर्क कैम्बियम जिसको हम फेलोजेन भी कहते हैं, याद रखो जेन से जनरेट, क्योंकि ये चीजें नई जनरेट कर रहा है ना, नए सेल्स जनरेट कर रहा है। Develops in the cortex region which is a few layers thick. जैसे ये मान लो ये कॉर्क कैम्बियम उग गया यहाँ पे टूटे हुए कॉर्टेक्स में से। अब ये अंदर की साइड जो सेल्स बनाएगा उसको सेकेंडरी कॉर्टेक्स बोलेंगे, और ये जो बाहर की साइड सेल्स बनाएगा उसको कॉर्क बोलेंगे, जो कि डेड सेल्स होंगे, ठीक है, जिनमें कि, आ, वो भरा होगा, सुबेरिन भरा होगा। इट फॉर्म्स कॉर्क, जिसको हम फीलम भी कहते हैं, ये टर्म्स याद रखनी है, फीलम, फेलोजन और फेलोडम, ठीक है। Phellem on the outside, impervious to water due to suberin deposition, जो कैस्पेरियन स्ट्रिप में डिपोजिशन होती है वही वाली, लेकिन कैस्पेरियन स्ट्रिप आपकी रूट में होती है, जो कॉर्क होता है वो आपका ऊपर नहीं, कॉर्क तो खैर नीचे भी होता है, जब सेकेंडरी ग्रोथ होगी तो दोनों ही जगह होगा।
Deposits which are dead cells forms secondary cortex in the inside phelloderm, ठीक है, on the inside which is parenchymatous, live होता है, वो जिंदा होता है, ठीक है। सो फेलोजेन माने कॉर्क कैम्बियम प्लस फेलम जो बाहर तूने कॉर्क बनाया डेड कॉर्क, प्लस फेलोडर्म जो कि तूने अंदर सेकेंडरी कॉर्टेक्स बनाया है जिंदा, सेकेंडरी कॉर्टेक्स बनाया है जिंदा, इन तीनों को मिला के पेरिडर्म बोलते हैं। ये टर्म याद रखेंगे, ठीक है। चलो बार्क भी जो होती है तुम्हें पता है वेस्कुलर टिश्यू के, वेस्कुलर कैम्बियम के बाहर सब कुछ बार्क है। बार्क भी अर्ली बार्क और लेट बार्क हो सकती है। अर्ली या सॉफ्ट बार्क जो कि अर्ली इन द सीजन बनती है, लेट या हार्ड बार्क जो कि लेट इन द सीजन बनती है, ठीक है। Secondary growth in dicot root, ये बिल्कुल सिंपल है। डाइकॉट रूट में याद करो स्टार होता है, डाइकॉट रूट में स्टार होता है। ये जाइलम है, ये फ्लोएम है, इसका जो जो कैम्बियल रिंग है वो टोटली सेकेंडरी है, क्योंकि इसके बीच में कोई इंटरफेसिकुलर कैम्बियम था नहीं, इंट्राफेसिकुलर कैम्बियम था नहीं, क्योंकि कॉन्जॉइंट नहीं थे ना बंडल, तो देयर वाज नो कैम्बियम। पूरा का पूरा कैम्बियम नया बना है, डी डिफरेंशिएशन से बना है। कहां से बना है? देखो जाइलम के ऊपर पेरिसाइकल है, पेरिसाइकल के कुछ सेल्स मेरिस्टेमेटिक हो जाते हैं, ठीक है, और फ्लोएम के नीचे वाले कुछ सेल्स मेरिस्टेमेटिक हो जाते हैं, और ये ऐसे करके एक वेवी रिंग बना लेते हैं, और ये रिंग बिल्कुल वही एक्टिविटी शो करता है जो कि आपके स्टेम में शो करेगा, ठीक है। अंदर की साइड सेकेंडरी जाइलम, बाहर की साइड सेकेंडरी फ्लोएम बनाएगा। Vascular cambium is totally secondary in origin, originates from tissue just below phloem and portion of pericycle just above protoxylem. Just above protoxylem क्यों बोला? क्योंकि ये प्रोटोजाइलम है ना, प्रोटो बाहर होता है ना, प्रोटो को कोई प्रोटेक्शन नहीं चाहिए रूट में, प्रोटो को कोई प्रोटेक्शन नहीं चाहिए, ठीक है। आ जाओ लीफ, दो प्रकार की लीफ कर लेते हैं, दो प्रकार की लीफ कर लेते हैं, आ जाओ। डॉर्सी वेंट्रल, डी से डॉर्सी, डी से डाइकॉट, डाइकॉट में होती है। डॉर्सी वेंट्रल लीफ, डी से डॉर्सी, डी से डाइकॉट। उसमें क्या है कि ऊपर वाला और नीचे वाला सरफेस अलग अलग है, डॉर्सी वेंट्रल, डॉर्सल अलग है, वेंट्रल अलग है। ऊपर वाले सरफेस को एड एक्सिल बोलते हैं, नीचे वाले को एब एक्सिल बोलते हैं। याद कैसे करेंगे? अपनी जो एब है, बुराई है, वो हम किसी को नहीं दिखाते, नीचे छुपा लेते हैं। More stomata on the lower side, less stomata on the upper side, पानी बचाने के लिए, ठीक है। यहाँ पे ऊपर की साइड आपको अलग मीजोफिल मिलेगा, पैलिसेड मीजोफिल, और नीचे की साइड आपको अलग मीजोफिल मिलेगा, स्पॉन्जी मीजोफिल। तो याद रखना स्पॉन्ज नीचे लगाया आपने, ठीक है, ताकि आप स्पॉन्ज पे इजीली कूद सको, आपको चोट ना लगे। ऐसे इमेजिन करो आपके नीचे स्पॉन्ज लगा हुआ है, ऊपर स्पॉन्ज ही मत बना देना, ठीक है। This is palisade, this is spongy, this is air cavity spongy में, there is सब स्टोमेटल स्पेस, स्टोमेटा के जो नीचे स्पेस है वो सब स्टोमेटल स्पेस है, और ये आपका वैस्कुलर बंडल है जाइलम फ्लोएम है।
आइसोबायलेटरल मोनोकॉट लीफ जिसके दोनों सरफेस ऊपर और नीचे सेम ही है, आइसो मतलब same, mono monorhizo, adaxial abaxial same है और कोई ऐसे स्पॉन्जी और वो नहीं है, सिर्फ एक ही है, मीजोफिल सेल्स है normal. Certain adaxial epidermal cells modified in grasses to form bulliform, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कुछ एड एक्सियल सरफेस पे कुछ सेल्स मॉडिफाई हो जाते हैं, बुलीफॉर्म सेल्स बोलते हैं उनको, फूले रहते हैं तो ग्रास ऐसे खुला रहता है, जब उनमें से वाटर लॉस हो जाता है ट्रांसपीरेशन से तो वो फोल्ड हो जाता है ग्रास ऐसे बुलीफॉर्म सेल्स की वजह से, विल्टिंग हो जाती है, ठीक है। मिनिमाइज वाटर लॉस। चैप्टर खत्म, आओ क्वेश्चन करें, बोलूँगी नहीं क्वेश्चन कराऊँगी सिर्फ। फ्लोएम इन जिम्नोस्पर्म लैक, जिंदगी ने जिंदगी भर कम दिए, जिम्नोस्पर्म में क्या नहीं होता, दोनों ही लैक। बोलो। हम्म, लेंटिसेल नहीं करवाया मैंने, सही बात है। लेंटिसेल क्या होता है, जो कॉर्क कैम्बियम सेल्स काट रही होती है ना, उसकी वजह से बाहर के सेल्स पे बहुत प्रेशर आता है। जैसे ये कॉर्क कैम्बियम है, ठीक है, वैसे तो ये कॉर्क बनाती है यहाँ पे, बाहर की साइड ये कॉर्क बनाती है, लेकिन कुछ कुछ ये एपिडर्म, ये क्या कहते हैं, पेरेन्काइमेटस सेल्स भी बना लेती है यहाँ पे कुछ कुछ। जब इन पे बहुत प्रेशर आता है तो ये फट जाते हैं, और जब ये फट जाते हैं तो यहाँ से ये खुल जाता है, ऐसे स्पेस खुल जाता है, यहाँ पे लेंटिसल बन जाता है। ब्रीदिंग ऑफ रूट्स के लिए है, ब्रीदिंग और स्टेम के लिए भी है, स्टेम पे भी लेंटिसल होते हैं। फालतू क्वेश्चन है ये, करो।
Girth, lateral meristem. Softwood क्यों बोलते हैं उनको, क्या नहीं है उनके पास? What do they not have? हटाओ इसको, ये फालतू क्वेश्चन है, अच्छे क्वेश्चन करो। Companion cells are closely associated with sieve elements. 2021 के क्वेश्चन करते हैं, आओ करो। ये 2021 का क्वेश्चन है I think. Tissue system, cell with active division cavity. यार ये पूरा नहीं आया है, रुको मैं इसको करती हूँ पूरा। ये 2021 का क्वेश्चन है, क्वेश्चन गलत टाइप हो रखा है। Cells with active cell division capacity, active cell division capacity 2021 का क्वेश्चन है। Tissue having all cells similar in structure and function, tissue having different types of cells, dead cells with highly thickened walls and narrow lumen, vascular tissue. अच्छा ये डिवीजन कैपेसिटी यहाँ पे आ गया। Meristematic tissue, sclereid, simple tissue. अब करो, दिस इज 2021 क्वेश्चन, तुम कितना इजीली कर पाओगे देखो इसको। स्क्लेरीड्स है ये सिर्फ। Active cell division capacity, meristematic cells, tissue having all cells similar, simple tissue, tissue having different types of cells, vascular, dead cells with highly thickened lumen, sclereids. P का 2, P का 2 एक ही है।
चलो। स्टोमेटा इन ग्रास आर, आज ना मैं ज़्यादा पी वाई क्यूज नहीं कराऊंगी क्योंकि ना मेरे को क्लास लेनी है छः बजे, तो ये पी वाई क्यूज तो तुम लोग खुद भी कर लोगे, मैं तुम लोगों को अभी दे दूंगी, ठीक है। तो सारे पी वाई क्यूज खुद निपटा लेना, नहीं तो मैं अलग से क्लास बना दूंगी इसको पी वाई क्यूज करने के। मेरे को छः बजे वाली क्लास के क्वेश्चंस अभी भी डिजाइन करने हैं, ठीक है। तो मैं बस क्लास खत्म कर रही हूँ जल्दी से। 2016 ma'am how to take subscription, Unacademy learning app को डाउनलोड कर लो, गेट सब्सक्रिप्शन पर जाओ, neet कैटेगरी सेलेक्ट करो, वन ईयर या टू ईयर को क्लिक करो, नीचे स्पेस आएगा कोड के लिए, फीस में डिस्काउंट के लिए कोड भरो और अप्लाई का बटन दबाओ। फीस में डिस्काउंट होने के बाद फीस भरो और बैच ज्वाइन करो। चलो, क्यों होते हैं वैस्कुलर बंडल क्लोज मोनोकॉट्स में? रुक जाओ मैं और देख लेती हूँ, 2021 के क्वेश्चन करा देती हूँ तुम्हें, अभी इतना टाइम नहीं है कि मैं सारे क्वेश्चन करा पाऊँ। सेकेंडरी ग्रोथ में से क्वेश्चन आए हुए हैं काफ़ी 2021 में, रुको इसके बाद सीधा सेकेंडरी ग्रोथ पे चलते हैं। आ जाओ सेकेंडरी ग्रोथ पे चलो। सॉरी आज क्वेश्चंस नहीं करा सकती तुम लोगों को सारे। चलो ये 2021 का क्वेश्चन है, कर दो मेरे शेरों, कर दो, मैं साथ में कर देती हूँ यार। सेकेंडरी कॉर्टेक्स को फेलोडर्म कहते हैं, सुबेरिन डेपोजिशन कॉर्क में होता है, कॉर्क कैम्बियम को फेलोजेन कहते हैं, एक्सचेंज ऑफ गैसेस लेंटिसल से होता है। बना लो क्या आंसर बनेगा। पी का थ्री, पी का थ्री, एक तो इतने इजी ऑप्शंस देते हैं ना, थोड़ा सा भी कंफ्यूजिंग नहीं देते, पता नहीं क्यों नहीं देते हैं। 2021, 2021 में तीन चार क्वेश्चन थे इस चैप्टर से। सिलेक्ट द करेक्ट पेयर। क्या इसमें भी कुछ टाइपिंग मिस्टेक लग रही है मुझे?
यार ये पूरा टाइपिंग मिस्टेक है यार, बहुत टाइपिंग मिस्टेक है इसमें, पता नहीं इसमें इतना टाइपिंग मिस्टेक क्या है। Loose parenchyma cells rupturing the epidermis and forming lens shaped opening. Cells, epidermis of grass cells, subsidiary cells, integral vessels, large thick cell wall cells, conjunctive tissue. Answer तो हमारा यही है, मेडुलरी रेस का जो पार्ट वो बनाता है कैम्बियल रिंग का, इंटरफैसिकुलर कैम्बियम। टाइपिंग मिस्टेक इतना क्यों दिया हुआ है, चलो कोई नहीं, देखेंगे इसको। चलो मैं क्लास खत्म कर रही हूँ आज की, ठीक है। I will see you at 6 PM in the test. I will see you, bye, thank you.